हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? मैं Dayal Choudhary, Team CLC। आज अपने Chemistry Punch का बीसवां एपिसोड, लास्ट, लास्ट एपिसोड अपने यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं। Topic अपना रहेगा p-Block। अपना पैटर्न वही है, 75 क्वेश्चन अपन ने इसमें वही सिलेक्ट किए हैं p-Block के, और कोशिश वही पूरा चैप्टर इसके अंटायर, मतलब इसके आसपास पूरा चैप्टर अपन क्या कर लेंगे, कवर कर लेंगे। बस आपको साथ बने रहना है। तो देखिए पहला question, which of the following statements about H3BO3 is not correct? H3BO3 के लिए कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट नहीं है? तो पहला आ जाइए, it is a strong tribasic acid. पहली बात है, इसकी स्ट्रक्चर अगर अपन देखें तो बोरॉन, इसमें बी फोर यूनिट क्या होती है, एच बॉन्ड के द्वारा जुड़ी हुई होती है। B four units are held by H bond, ऐसे आगे चलती रहेगी ये स्ट्रक्चर, समझ रहे हैं ना, ऐसे एच, एच बॉन्डिंग। तो यहाँ पे OH है लेकिन फ्री नहीं है, वो एच बॉन्डिंग में फंसा हुआ है, इस वजह से डोनेट नहीं कर सकता, तो अपन इसको ट्राइबेसिक बोलना गलत हो जाएगा। तो अपना पहला ही आपका फॉल्स स्टेटमेंट हो गया, फॉल्स ही आपको ढूंढना था। फिर इसे कैसे, it is prepared by acidifying an aqueous solution of borax. बिल्कुल बोरेक्स का एक्वस सॉल्यूशन अगर अपन बनाते हैं तो वहां पे आप क्या बना सकते हो, बोरेक्स बन, बोरेक्स से आप क्या बना सकते हो, बोरिक एसिड आप बना सकते हो। क्लियर। फिर उसके बाद में प्रिपरेशन मेथड है ये तो बोरिक एसिड का। फिर इसमें कह रहा है it has layer structure, बिल्कुल ये लेयर स्ट्रक्चर रखता है जिसमें B O three units held by H bond, H bond से जुड़ी हुई होती है। तो ये बात भी बिल्कुल सही है, B O three minus three units हैं ये। भाई आप ऐसा करो ना, एच थ्री बी ओ थ्री ये क्या हो जाएगा, three H plus plus B O three minus. हालांकि तीन एच प्लस देता नहीं है, मैं एक यूनिट बनाने की कोशिश कर रहा हूं, तो ये यूनिट है और जो एच बॉन्ड से आपस में फंसी हुई है। फिर कह रहा हूं मैं ये तीन एच प्लस यहाँ से ये डोनेट नहीं करता है। मैंने तो ये जो बोला है ना, इसकी स्ट्रक्चर को ये समझाने की कोशिश की है कि इन हाइड्रोजन को हटा करके देखो आप, तो माइनस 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 जो आपस में एच बॉन्ड से जुड़ी हुई है, तो एक लेयर स्ट्रक्चर हो गई, क्योंकि हर एटम आपका यहाँ पे एस पी टू हाइब्रिड हो जाएगा बोरोन का। क्लियर। फिर आ जाइए, ये भी सही है, it does not act as proton donor, बिल्कुल ये प्रोटॉन डोनर नहीं है, मैंने तो पहले ही कहा था ये गलत बोल रहे हैं, ठीक है। But act as a Lewis acid, लेकिन ये लेविस एसिड बन सकता है, मतलब ये लोन पेयर एक्सेप्ट करेगा। एक्सेप्टिंग हाइड्रोक्सिल आयन, हाइड्रोक्सिल आयन बोले तो ओ एच माइनस आयन, ये थोड़ा ठीक कर लेना, हाइड्रोक्सिल आयन की बात कर रहा है, हाइड्रोक्सिल आयन। तो देखिए क्या होगा, ये आपका एच थ्री बी ओ थ्री हो गया, एच टू ओ से इसके रिएक्शन करवा दीजिए, ये माइनस और ये प्लस है, तो क्या होगा, इसके पास वेकेंट टू पी पड़ा है, तो ये क्या करेगा, B O H four minus plus H plus, तो प्रोटॉन दिया लेकिन कहाँ का, वाटर का प्रोटॉन, और उससे क्या ओ एच इसने एक्सेप्ट कर लिया, तो ओ एच इसके पास लोन पेयर था, इसके वेकेंट में आ गया, इसलिए इसको बोल रहा है कि ये लेविस एसिडिक है, क्योंकि जो लोन पेयर लेता है ना वो लेविस एसिडिक नेचर शो करता है। तो आपका फर्स्ट यहाँ पे फॉल्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका कह रहा है aluminium third chloride form a dimer, कि एल्यूमिनियम क्लोराइड डाइमर बनाता है क्यों? तो देखिए A L C L three है, इसका ऑक्टेट पूरा नहीं होता है, एस पी टू हाइब्रिडाइजेशन है और सेंटर एटम के पास वैलेंस इलेक्ट्रॉन है सिक्स, इसका मतलब इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है। इसके पास वेकेंट थ्री पी भी पड़ा है और थ्री डी भी पड़ा है, एक है थ्री पी में एक वेकेंट है और डी के पांच के पांच वेकेंट है। तो आ जाइए, तो इसमें क्या होता है, ये एल्यूमिनियम आपका क्लोरीन क्लोरीन, ये क्लोरीन, फिर एल्यूमिनियम क्लोरीन क्लोरीन और ये क्लोरीन। तो इसमें अगर अपन देखें तो देखिए जो एल्यूमिनियम क्लोरीन है आपका, इसके पास कितना इलेक्ट्रॉन होता है, सात, तो दो तो ये रहा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन में सेवन होते हैं ना, तो एक तो यहाँ बॉन्डिंग कर चुका है, ये रहा, ये अपना इसको वेकेंट थ्री पी में शेयर कर देगा, वैसे ये अपना एक लोन पेयर इसको शेयर कर देगा। तो इसकी पहले तो क्या बॉन्डिंग थ्री थी, अब कोऑर्डिनेशन नंबर होगी फोर। क्लियर। ऊपर से टू टू फोर टू सिक्स और टू एट, ऑक्टेट भी इसका क्या हो गया, पूरा हो गया, और हाइब्रिडाइजेशन इसका आ गया एस पी थ्री। क्लियर। तो ये बॉन्ड कैसा हो गया, एक दो तीन, three centre two two four, four electron bond बन गया। आ जाइए, एल्यूमिनियम क्या करता है, higher coordination number can be achieved by aluminium. तो ये क्या करता है, उप, उच्च उपसंयोजन संख्या प्राप्त कर सकता है, बिल्कुल वेकेंट ऑर्बिटल है, ये कोऑर्डिनेशन नंबर बढ़ा सकता है, ये सही बात है, इसीलिए ये बनाता है। फिर एल्यूमिनियम की आयनाइजेशन एनर्जी का डायमर का कोई रिलेशन नहीं है, थर्ड समूह का डायमर बनाने से भी कोई संबंध नहीं है, और ट्राइमर ये बनाता नहीं है, और ट्राइमर जो नहीं बनाई इसका मतलब ये थोड़ा ही वो डायमर बनाएगा, समझ गए। तो इसलिए ये डायमर बनाता है क्योंकि ये ट्राइमर नहीं बना सकता, मतलब पूरा ये तो स्टेटमेंट रॉन्ग हो गया, ठीक है। तो आपका आ गया कौन सा, first answer. Next question, the tendency of B F three, B C L three, B B R to behave as Lewis acid. Lewis acid का मतलब क्या है, लोन पेयर एक्सेप्टर। एक चीज का ध्यान रखना, लेविस से जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है वो आपकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है। तो यहाँ पे अगर देखा जाए साइड एटम की हो चाहे सेंट्रल की हो, तो अगर इसको देखा जाए उस हिसाब से तो आपको यूँ नहीं लग रहा क्या कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इधर बढ़ रही है तो लेविस एसिड की स्ट्रेंथ ये आ जाएगी, लेकिन ये आपका क्या है, गलत है। ऐसा क्यों? तो देखिए जो बी एफ थ्री है वो बैक बॉन्ड बना सकता है, इसके पास वेकेंट टू पी है तो ये अपना लोन पेयर इसमें दे देता है, ये है P pi P pi back bond. तो लेविस एसिड कौन सा होता है जो लोन पेयर ले, इसने बैक बॉन्ड बना लिया तो इसका वेकेंट टू पी ऑर्बिटल तो क्या हो गया, यहाँ पे यूज हो गया। अब इसके पास वेकेंट है नहीं तो लोन पेयर कहाँ लेगा। इसका मतलब अगर बैक बॉन्ड बना तो लेविस एसिड की स्ट्रेंथ कम हो जाएगी। तो मैं ये कह सकता हूं Lewis acidic strength inversely proportional to back bonding, और back bonding inversely proportional to होती है साइज के। ऐसा क्यों? अगर देखो आप क्या ओवरलैपिंग, जैसे जैसे साइज बढ़ती है तो ओवरलैपिंग कम होती है, क्लियर। तो साइज बढ़ी तो ओवरलैपिंग कम होगी, इसका मतलब उसकी बैक बॉन्डिंग कमजोर हो जाएगी, बैक बॉन्डिंग कमजोर हो जाएगी मतलब लेविस एसिड की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। तो मैं ये कह सकता हूं बी एफ थ्री पहले तो फ्लोरीन, तो इसका वेकेंट क्या है टू पी, फ्लोरीन भी लोन पेयर कहां से देने वाला है टू पी से। फिर क्लोरीन, क्लोरीन लोन पेयर कहां से देगा थ्री पी से, थ्री पी थोड़ा लार्ज है। ब्रोमीन कहां से देगा फोर पी से, तो और भी लार्ज है। तो ये ऑलमोस्ट सेम साइज के इफेक्टिव ओवरलैपिंग होगी। फिर क्लोरीन की थोड़ी साइज लार्ज है थ्री पी ऑर्बिटल की, तो यहाँ पे इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं हो पाएगी, थोड़ी वीक होगी, और यहाँ पर तो और भी ज्यादा वीक हो जाएगी, क्लियर। तो जब ऑर्बिटल्स की साइज बढ़ जाती है तो बैक बॉन्डिंग स्ट्रेंथ कम हो जाती है, बैक बॉन्डिंग स्ट्रेंथ कम हो जाती है तो लेविस बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। तो आपका ऑर्डर क्या आ जाएगा, बी एफ थ्री से ज्यादा बी सी एल थ्री और बी सी एल थ्री से ज्यादा बी बी आर थ्री. तो आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, बी सी एल, डिक्रीजिंग ऑर्डर बताना था ना, तो ये रहा third answer is correct. Next, boric acid is an acid because it molecule. ये एसिड क्यों है, बोरिक एसिड यही तो है ना आपका, आप इसको यूं लिख दो चाहे H three B O three लिख दो। तो ये क्या करता है, वाटर के साथ रिएक्शन करता है, तो वाटर से हाइड्रोक्सिल आयन गेन कर लेगा और वाटर का H plus donate कर देगा। तो ये इसीलिए बोरिक एसिड को ट्रू प्रोटोनिक एसिड नहीं कहा जाता है, क्योंकि ये खुद का नहीं वाटर का H plus आपका क्या करवा रहा है, डोनेट। तो वही accept hydroxyl ion from water and release proton. तो ये आपका आंसर आ गया। और बाकी के ऑप्शन देखना चाहिए तो ये कह रहा है कि combine with proton from water, water के प्रोटॉन से कंबाइन नहीं होता है, वाटर के हाइड्रोक्सिल से कंबाइन होता है। फिर इसमें रिप्लेसेबल H plus नहीं है, बिल्कुल H bonding में फंसे हुए हैं सारे proton. Give up proton, proton नहीं देता है, ये प्रोटॉन देता है लेकिन खुद का नहीं देता, प्रोटॉन किसका देता है, ये वाटर का। तो आपका आंसर कौन सा जाएगा, फोर्थ। नेक्स्ट इनऑर्गेनिक बेंजीन, तो इनऑर्गेनिक बेंजीन ये रहा फॉर्मूला, याद रख लो इसका। रीजन क्या है, देखो बेंजीन क्या होती है, organic benzene C six H six, जिसमें क्या होता है, ऐसे सिक्स कार्बन होते हैं जिनके बीच अल्टरनेटिव फॉर्म में डबल बॉन्ड होता है, सबके पास एक एक हाइड्रोजन होता है, यही तो होता है ना। हर कार्बन एटम कैसा होता है, sp2 hybrid होता है, म्यू इसका जीरो है और कैसी है ये, प्लेनर शेप है, क्लियर। और देखो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.5, इसकी भी 2.5, तो सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो बॉन्ड पोलैरिटी भी यहाँ नहीं है, तो बहुत कम रिएक्टिव हुई है। फिर इसी की बात इधर करें, इसमें क्या होता है, बोरॉन नाइट्रोजन नाइट्रोजन, फिर बोरॉन, फिर बोरॉन, नाइट्रोजन नाइट्रोजन, सबके पास एक एक हाइड्रोजन है जैसे कार्बन के पास है। देखो पूरी स्ट्रक्चर सेम जा रही है। अब इसके बाद लोन पेयर, इसके बाद वेकेंट टू पी अपना लोन पेयर इसको दे देगा, तो यहाँ पे P pi P pi back bonding आ गई, P pi P pi back bond. फिर देखिए इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी है, थ्री, सॉरी टू पॉइंट जीरो, और इसकी कितनी है थ्री पॉइंट जीरो। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, इस वजह से बॉन्ड में पोलरिटी है। बाकी इसका भी हाइब्रिडाइजेशन है sp2 है, इसका भी sp2 है, तो sp2 hybridisation है, प्लेनर है, लेकिन इसके लिए mu is to not, mu is to zero भी है क्योंकि प्लेनर है, लेकिन ये कैसा है, मोर रिएक्टिव है, कारण है बॉन्ड में पोलरिटी है, इसके लिए भी म्यू is to zero. तो सेम बेंजीन जैसा ही तो स्ट्रक्चर है, वही अल्टरनेटिव फॉर्म में डबल बॉन्ड है, ठीक है। आप इसको कार्बन मान ले तो सिक्स ही हो जाएगा सीधा, देखो तो वो चीज है, इस वजह से इसकी स्ट्रक्चर बेंजीन से मिलती है, इसलिए इसको इनऑर्गेनिक बेंजीन कहा गया है। तो आपका आंसर हो जाएगा second. Next, which of the following statement about a diborane is not true. तो डाइबोरेन के बारे में कौन सा स्टेटमेंट ट्रू नहीं है, तो आ जाओ डाइबोरेन बनाते हैं पहले। बी एच थ्री यह बना ले बी टू एस सिक्स, ये डाइबोरेन है, ठीक है। तो कैसे बनता है देखो, ये बोरॉन हो गया और ये बोरॉन हो गया, तीन हाइड्रोजन, वन टू थ्री, H H H, clear. अब देखो क्या होता है, इस हाइड्रोजन का जो देखो बोरोन के तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, वन टू, और ये इलेक्ट्रॉन थोड़ा आगे डिस्प्लेस हो जाता है, हाइड्रोजन वाला इधर की तरफ जाके ये बॉन्डिंग कर लेता है डायमर बनाने के लिए, ठीक है। ये आपका आ गया। वैसे ही इस बोरोन का इलेक्ट्रॉन यहाँ और हाइड्रोजन का यहाँ पे बॉन्डिंग दे देता है। बोरोन के बाकी के तीन ये हैं, हाइड्रोजन के ये रहे, ये आ गया। तो देखो इसमें इसकी स्ट्रक्चर कैसी होती है, इसका हाइब्रिडाइजेशन अब एस पी थ्री हो चुका है, लेकिन one two three four five six अभी भी इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है, और इधर वाले का भी ऑक्टेट पूरा नहीं है, बस हाइब्रिडाइजेशन चेंज हो गया। इधर हाइब्रिडाइजेशन एस पी टू है, इधर एस पी थ्री है, इसका ऑक्टेट पूरा नहीं है और इसका भी ऑक्टेट पूरा नहीं है। फिर आओ देखो इसमें क्या होता है, आप इस चीज को यूं समझो, ये दो बोरोन है, ये हाइड्रोजन, ये हाइड्रोजन, टर्मिनल वाले बना रहा हूं, ये, ये एक ही प्लेन में होते हैं। कैसे हैं ये, ये हाइड्रोजन एक और दो दो एटम के बीच बॉन्ड बन रहा है, तो टू सेंटर, कितने इलेक्ट्रॉन काम में रहे हैं, दो, two centre two electron bond. ऐसे कितने हैं, चार बॉन्ड है। कैसे, वन टू थ्री फोर। फिर ये देखो ब्रिज, तो इसमें क्या हुआ, बोरोन से एक हाइड्रोजन यू, एक यू, एक यू, ये तो एक ही प्लेन के हो गए, चार हाइड्रोजन, चारों रिप्लेसेबल है, हट सकते हैं रिएक्शन में। फिर ब्रिज वाले एक प्लेन के ऊपर होता है, एक प्लेन के नीचे से होता है, ये रिप्लेसेबल नहीं है, ये रिएक्शन में इन्वॉल्व नहीं होता है। ये कैसा हो गया, वन टू थ्री, ब्रिज वाला देखो वन टू थ्री, तीन सेंटर, तीन एटम का हमें आगे इलेक्ट्रॉन कितना, एक और दो, टू इलेक्ट्रॉन, इसको ट्राइसेंट्रिक बॉन्ड भी कहा जाता है। ऐसे कितने बॉन्ड है, एक तो ये रहा और एक ये रहा, कितने बॉन्ड है, दो बॉन्ड है, ये आ गया। क्लियर। रिप्लेसेबल का मतलब क्या है, अगर जैसे इस पर रिएक्शन करवाना चाहोगे, इस पर आपने रिएक्शन करवा दी, मान लो C S three C L की, तो फोर चाहिए होंगे क्योंकि फोर ही हटेंगे उसमें से। ये टर्मिनल वाले तो सेंटर वाले वो ब्रिज वाले तो बच गए और टर्मिनल वाले मिथाइल ग्रुप से हट गए, फोर एस सी एल। समझ गए होंगे, ये, ये है रिप्लेसेबल का मतलब। तो आ जाओ डाइबोरेन में एसपी, तो ये कह रहा है the boron atom in it are S P three hybridized, बिल्कुल एस पी हाइब्रिडाइज्ड है, क्लियर दिख रहा है, तो फर्स्ट स्टेटमेंट सही है। फिर कह रहा है it contain two three electron, three electron, three centre two electron, तो देखो थ्री सेंटर टू इलेक्ट्रॉन, दो बॉन्ड है, बिल्कुल सही बात है, ये भी सही है। All B H bond length, resonance तो है ही नहीं, all B all B H bond length in it are equal due to resonance, तो रेजोनेंस है ही नहीं ना, बॉन्ड लेंथ इक्वल है, ये बॉन्ड लेंथ कम है और ये बॉन्ड लेंथ ज्यादा है।
तो ये वाला गलत स्टेटमेंट है। फिर मॉलिक्यूल नॉन प्लेनर, बिल्कुल चार बॉन्ड एक ही प्लेन में है और एक ये प्लेन के ऊपर है और एक नीचे है, तो नॉन प्लेनर स्ट्रक्चर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं अपन। The number of isomer possible है फॉर डाई सब्स्टिट्यूटेड बोरेंजाइन, ये आपका आ गया, ठीक है। बोरोजाइन का देख लेते हैं, तो इस स्ट्रक्चर बना के इसकी अगर देखें अपन तो आ जाओ B N N B B N N. मेरे को तो पता है चार बनेंगे, इसलिए मैं सीधे चार बना रहा हूं, पहले आपको बना के देखनी पड़ेंगी। तो देखो सबके पास एक एक हाइड्रोजन होता है, तो चार ही है हाइड्रोजन, मतलब दो की जगह हेलोजन आ गए, तो मैं सिर्फ हेलोजन ड्रॉ करने वाला हूं। मान लो हेलोजन ही आ जाए, ये 60 डिग्री के एंगल पे आ गया ना, एक नाइट्रोजन के पास, एक बोरोन के पास, एक ही आ जाए, एक ही आ जाए। अब कितने पे चले गए, नाइट्रोजन नाइट्रोजन 120 पे, तो एक बना दो बोरोन बोरोन, एक और बढ़ा देते हैं इसको पहले, ये और ये, इसको थोड़ा आगे और बढ़ा देते हैं। हाँ ये ध्यान रखना इसमें वो डबल बॉन्ड होता है। तो देखो X और ये X दिख रहा है ना, तो अब ये कितने पे आ गए 180 पे। अगर वहां फिर से लाओगे तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन कितने पे आ जाएंगे 120 पे, जो कि ये स्ट्रक्चर है। यहां लाओगे तो ये वाले रिपीट हो जाएगी। अब क्या कर सकते हो, बोरोन बोरोन का आप 120 का नहीं किया अभी, ये बोरोन बोरोन 120 हो जाएगा, तो कितने होंगे 4। Next, the structure of diborane B two S six contain, अभी बताया था 4 2 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन बॉन्ड है जो टर्मिनल वाले हैं, याद है ना, H H B H H H H, तो ये तो 2 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन वाले हो गए, कितने 4। फिर इसके बाद में ये आपका आ गया, एक तो ये और एक आपका ये, ये आ गए 3 सेंटर 2 इलेक्ट्रॉन, कितने हैं 2। तो first answer is correct. Clear. Next question में अपन चलते हैं। When orthoboric acid H three B O three is strongly heated, तो बिल्कुल जब भी ऑक्सी एसिड को स्ट्रांगली हीट किया जाता है तो वो एनहाइड्राइड बना लेते हैं बी टू ओ थ्री, तो बोरिक एनहाइड्राइड बन जाएगा। Next question, एक चीज का ध्यान रखना भाई, स्ट्रांगली हीट करवा रहा है, पहले हीट करोगे तो एच बी ओ टू बनता है मेटाबोरिक एसिड, लेकिन स्ट्रांगली हीट करवा रहा है तो आगे जाके ये बी टू ओ थ्री बनेगा। मैं इसकी बात कर रहा था सीधे ही स्ट्रांगली हीट की। अगर नॉर्मली हीट किया तो मेटाबोरिक एसिड बनेगा, लेकिन अगर स्ट्रांगली हीट किया तो क्या बनेगा, boric anhydride. Next, which one of the following element is unstable to form M F six three minus. तो देखो ये बनाने के लिए कम से कम कोऑर्डिनेशन नंबर क्या चाहिए, सिक्स, मतलब कि सिक्स कोवेलेंसी होनी चाहिए, या ये मान लो कि कोवेलेंसी कितनी लगेगी, सिक्स। तो देखो इसके पास वैकेंट डी होता है, कोवेलेंसी सिक्स दे सकता है, इसके पास वैकेंट डी होता है दे सकता है, इसके पास वैकेंट डी होता है सिक्स दे सकता है। बोरॉन के पास वैकेंट डी नहीं होता, इसकी कोवेलेंसी सिक्स नहीं हो सकती, इसकी मैक्सिमम फोर हो सकती है, बी एफ और माइनस। क्लियर? तो आपका आंसर हो जाएगा third. Next, percentage of lead in lead pencil. जैसे मैंने कहा था ना, जन्म बात की थी ये जब मैंने डी ब्लॉक पढ़ाया था, अलॉय बताया, तो वहां क्या कहा था कि जर्मन सिल्वर में सिल्वर जीरो परसेंट होता है, ठीक वैसे ही लेड पेंसिल में नाम ही लेड है, बाकी प्योर ग्रेफाइट से आपका बनता है, प्योर कार्बन से आपका बनता है, तो इसमें इसका परसेंटेज होता है zero. Next, glass react with H F, तो ग्लास क्या होता है आपका N A two S I O three, तो इसकी रिएक्शन करवा दो आप किससे, एच एफ से, तो ये बना देता है H two S I F six, मतलब ग्लास इसमें बाकी वो एच टू और वो बन ही जाता है, ठीक है। तो कहने का मतलब अगर ग्लास होता है ना वो एच एफ में डिजोल्व होता है, मतलब इसके साथ ग्लास रिएक्शन करता है। बात आ गई क्या समझ में? ग्लास इसके साथ क्या करेगा, रिएक्शन करेगा, डिजोल्व हो जाता है ग्लास किसमें, एच एफ में। तो ग्लास के ऊपर जो लिखावट होती है ना, लिखा जाता है वो इसी से लिखा जाता है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा आपका, second. Next, which of the following oxidation state of the most characteristic for lead and tin respectively. देखो लेड और टिन, तो इनकी पोजीशन देखो किसके हैं, ये फोर्थ ए के हैं, तो ये तो टिन हो गया और ये लेड हो गया, ये सेवन सिक्स पीरियड से है और ये आपका फिफ्थ पीरियड से है। इनका कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है generally N S two N P two. तो देखो एक आता है इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट, पढ़ा है आपने inert pairing effect. Inert pairing effect में क्या होता है कि जहां पर ट्रांस ये आपका लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन शुरू हो जाता है, तो p-Block में आ, आने पर क्या होता है कि जो लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन के कारण एन एस इलेक्ट्रॉन होते हैं उनकी बॉन्ड बनाने की नेचर कम हो जाती है, क्योंकि उन पर जेड इफेक्ट बढ़ जाता है। क्लियर? इस वजह से वो बॉन्ड नहीं बना पाते हैं। तो बस इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट में अगर ये बॉन्ड नहीं बना पाया तो ऑक्सीडेशन स्टेज प्लस टू, और अगर इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट कम हुआ और ये भी बॉन्ड बनाने में कामयाब हो गया तो ऑक्सीडेशन स्टेज प्लस फोर। तो दो प्रकार की ऑक्सीडेशन स्टेट देते हैं फोर्थ वाले।
और इसी इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट की वजह से दो सक्सेसिव या क्रमागत जो ऑक्सीकरण अवस्थाएं होती है p-Block की, उनमें दो इकाई का अंतर होता है। देखो ठीक है, तो यूनिट्स का डिफरेंस है। तो आ जाइए यहाँ, तो इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट सबसे ज्यादा अप्लाई होता है किसमें, लोअर में, सिक्स पीरियड में। तो सिक्स पीरियड में यही दो ऑक्सीडेशन स्टेट देगा। तो यहाँ पर है इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट सबसे ज्यादा होता है, आईपीई इफेक्ट सबसे ज्यादा, इसलिए यहाँ पर लोअर ज्यादा स्टेबल होगी और ऊपर वालों में बाकी में हायर ज्यादा स्टेबल होगी। और इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट की वजह से ही टॉप टू बॉटम चलते हैं तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है और हायर की स्टेबिलिटी कम होती है। क्लियर? तो अगर इनका कंपैरिजन करें तो ये ज्यादा स्टेबल है, और अगर इनका कंपेयर करें तो ये ज्यादा स्टेबल है। बात आ गई समझ में? तो आप आ जाओ, तो टिन तो कौन सी में रहेगा, प्लस फोर में, और ये किसमें रहेगा, प्लस टू में रहेगा। तो आ जाओ, पहले लेड का है ना, तो लेड तो प्लस टू और टिन है टिन प्लस फोर, तो कौन सा आंसर है, second. Next question, which of the following gives a propyne on hydrolysis. देखो ये मेथेनिलाइड है, इसलिए जब भी इसका हाइड्रोलाइसिस करवाओगे आप तो यहाँ पे क्या बनेगा, मीथेन गैस निकलेगी, साथ में एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। ये प्रोपिनेलाइड है सी थ्री माइनस फोर, तो अगर आप इसका हाइड्रोलाइसिस करवाओगे ना तो चार हाइड्रोजन जुड़ जाएंगे, C three H four, propyne निकलेगा, बाकी मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड यहां से चला जाएगा। ये मेथिनेलाइड है तो यहां से भी मीथेन गैस बनने वाली है। यह आपका मेथिनेलाइड है तो यहां से भी आपकी मीथेन गैस बनने वाली है। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, ये प्रोपाइन यहां बनने वाली है हाइड्रोलाइसिस करने पर। Next question, in silicon dioxide, ठीक है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड में देखना क्या सही है। Each silicon atom is surrounded by four oxygen, तो मतलब इसकी स्ट्रक्चर की जरूरत पड़ेगी, क्वेश्चन पढ़ लिया करो पहले। तो जैसे सिलिकॉन की स्ट्रक्चर कैसी होती है, ऑक्सीजन यही तो होती है ना सिलिकॉन डाइऑक्साइड, यूं। यहाँ क्या हो रहा है, हर सिलिकॉन एटम है ना, दिख रहा है साफ साफ, हर सिलिकॉन एटम है वन टू थ्री फोर ऑक्सीजन से कवर्ड है और हर ऑक्सीजन एटम दो सिलिकॉन से कवर है। तो आ जाओ, Each silicon atom surrounded by four oxygen, बिल्कुल सही बात है। Each oxygen atom bonded to silicon atoms, तो आ जाओ यही सही है। आगे चले, each silicon atom surrounded by two oxygen, गलत बात है, फोर से है। Silicon atom is bonded to oxygen, गलत बात है। Silicon There are double bond between silicon and oxygen. ये ये कहना चाह रहा था कि CO2 की तरह ही होगा SiO2, मतलब सिलिकॉन CO2 की तरह यूं होगा, लेकिन इसकी लार्ज साइज है जिस वजह से इफेक्टिवली ओवरलैपिंग नहीं हो पाती है, तो यहाँ पे वीक बॉन्ड बनेगा, पाई बॉन्ड बनेगा, वो क्या होगा, वीक होगा, एग्जिस्ट नहीं करेगा, तो ये स्ट्रक्चर कभी भी एग्जिस्ट नहीं करती है, तो ये भी गया। तो आपका कौन सा आंसर हो गया, first. Next, the stability of dihalides, मैंने अभी बताया था ये p-Block का है और कौन से ग्रुप का है, 14 ग्रुप बोले तो फोर्थ है, तो इनमें आईपी इफेक्ट लगता है, तो टॉप टू बॉटम चलते हैं तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है, तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ेगी। इस सिलिकॉन के बाद में कौन आता है, जर्मेनियम, फिर टिन और फिर ये प्लस टू में है ना, तो प्लस टू की स्टेबिलिटी टॉप टू बॉटम जाने पर बढ़ेगी। Next, S I F six two minus and S I C L six two minus which one is known. तो इनमें कौन सा नॉन है, मतलब कि ये तो एग्जिस्ट करता नहीं है, ये करता है। देखो सिलिकॉन के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, इसलिए वैलेंसी एक्सपेंड कर सकता है, तो ये वैलेंसी सिक्स भी दे सकता है, तो उस हिसाब से ये भी बन सकता है, लेकिन नहीं, क्लोराइड की साइज लार्ज होती है, क्लियर, इस वजह से स्टेरिक रिपल्सन आ जाएगा, छह क्लोरीन छोटे सिलिकॉन के चारों तरफ नहीं जुड़ सकते, लेकिन फ्लोराइड की साइज क्या है, स्मॉल है, इस वजह से क्या होता है आपके पास ये सिलिकॉन के चारों तरफ ये फ्लोरीन छह अटैच हो सकते हैं, तो because small size of fluorine, clear. Large size होता तो ये जुड़ता ही नहीं, फिर इसमें बनने में इसके साइज का कोई रोल ही नहीं है, तो ये आ गया आपका answer first. Next, the element that show greater ability to form P pi P pi multiple bonds is. P pi P pi बहुबंध बनाने की प्रबल योग्यता बिल्कुल कार्बन में स्मॉल साइज का है, और देखो कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड बना, उसमें से एक पी पाई पी पाई है, ट्रिपल बॉन्ड बना, क्या है, दो P pi P pi bond बन रहे हैं। इनकी साइज लार्ज होती है और लार्ज होने की वजह से इफेक्टिवली ओवरलैपिंग नहीं हो पा रही है, इसलिए पी पाई पी पाई या, या बॉन्ड बनाने की जो नेचर होती है वो क्या होती है, कम होती है। फिर on controlled on controlled hydrolysis and condensation R three S I C L yield, तो वही इसका क्या कर रहे हैं, नियंत्रित क्वांटिटी में पहले तो हाइड्रोलाइसिस करवाओ, तो देखो ये रहा S I R three C L, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, ज्यादा, इस पर पार्शियल नेगेटिव और आंशिक पॉजिटिव, तो हाइड्रोलाइसिस उसी का होता है जिसमें आंशिक धनावेश पार्शियल पॉजिटिव के पास वेकेंट ऑर्बिटल हो, तो इसके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, तो इसका हाइड्रोलाइसिस हो सकता है। कैसे होगा, H O H, S C L निकल जाएगा और ओ एच सीधा इससे जुड़ जाएगा, तो R three S I O H, ऐसी दूसरी यूनिट इसके साथ आ जाएगी, R three. तो ये लो वाटर का मॉलिक्यूल यहाँ से निकल जाएगा, बना क्या, R three S I O S I R three. First is correct answer. Clear, समझ में आया? Next question, it is because of inability of NS2 electron of the valence shell participate in bonding that. किसमें संयोजी कोश के NS2 electron की वजह से बंध की निष्क्रियता बढ़ जाती है, ये कहना चाह रहा है, ठीक है। किसमें संयोजी कोश के NS electron की वजह से बंध बनाने की निष्क्रियता बढ़ जाती है। तो आ जाओ बिल्कुल सी भाई, NS electron की वजह से किसमें प्रॉपर्टी आ रही है वो देखना है। अगर NS2 के इन्वॉल्व हो गए, ठीक है, तब क्या प्रॉपर्टी रहेगी, इन्वॉल्व नहीं हो पाए तब कौन सी प्रॉपर्टी रहेगी। तो आ जाओ, एक चीज का ध्यान रखना, टिन का और लेड का कंपेयर करवा रहे हैं। तो देखो ये टिन दो प्रकार की ऑक्सीडेशन स्टेज देता है। कौन से पीरियड का है, फिफ्थ पीरियड। फिफ्थ पीरियड में इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट कम होता है तो हायर ऑक्सीडेशन ज्यादा स्टेबल होती है, तो वो वाली ज्यादा स्टेबल है। तो अगर ऐसा कोई कंपाउंड हुआ तो वो किधर जाने की कोशिश करेगा, इधर, इधर जाने के लिए उसको खुद का ऑक्सीडेशन करवाना पड़ेगा, मतलब ये दो इलेक्ट्रॉन निकालेगा, और दो इलेक्ट्रॉन निकालने का मतलब है खुद का क्या हो गया, ऑक्सीडेशन। जिसका ऑक्सीडेशन होता है वो रिड्यूसिंग एजेंट होता है, तो ये तो रिड्यूसिंग एजेंट है। फिर आ जाओ P B plus two और P B plus four, ये सिक्स पीरियड है। सिक्स पीरियड में इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट ज्यादा होता है, इसलिए लोअर ज्यादा स्टेबल होती है, तो ये ज्यादा स्टेबल है। तो अगर ऐसा कोई कंपाउंड है भी तो वो इसमें आने की कोशिश करेगा, आने के लिए उसको दो इलेक्ट्रॉन गेन करने पड़ेंगे, मतलब रिडक्शन हुआ, जिसका रिडक्शन होता है वो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो आ जाओ, S N plus two is reducing, बिल्कुल सही बात है। P B plus four is oxidising, ये लो, यही हो रहा है एन एस टू इलेक्ट्रॉन की वजह से आगे ना property. S N plus two, P B plus two both are oxidising, नहीं भाई इनमें से तो एक भी ऑक्सीडाइजिंग एजेंट नहीं होगा। S N plus four is reducing agent, बिल्कुल ये बात नहीं, नहीं ये तो ज्यादा ही स्टेबल है, एस प्लस टू में क्यों आएगा। पी बी प्लस फोर, हाँ बिल्कुल ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, तो ये गलत हो गया। वैसे ही S N plus two oxidising नहीं भाई, S N plus two reducing agent होता है, प्लस फोर में जाना चाहता है, और ये ऑक्सीडाइजिंग होता है क्योंकि ये प्लस टू में आना चाहता है। तो आपका first is correct answer. Next, PCl three reacts with water to form. पहले तो ये देखो कि वाटर से रिएक्शन ये करेगा क्या, क्या इसका हाइड्रोलाइसिस होगा। तो अपनी कंडीशन देखो, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है तो ये पार्शियल नेगेटिव और ये पार्शियल पॉजिटिव। अब देखो वेकेंट ऑर्बिटल है क्या, तो फॉस्फोरस के पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है, इसका मतलब हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल है। और हाइड्रोलाइसिस कोई रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है, इसका मतलब जो हेलाइड होता है तो उसकी जो ऑक्सीडेशन स्टेज हेलाइड में होती है वही उसके ऑक्सी एसिड में होगी। तो आ जाओ, फॉस्फोरस आपका यहाँ कौन सी ऑक्सीडेशन स्टेज में है, प्लस थ्री में। तो जब इसका हाइड्रोलाइसिस होगा ना तो वो ही ऑक्सी एसिड बनेगा जिसमें इसकी ऑक्सीडेशन स्टेज प्लस थ्री हो।
ये बनेगा, तो ये रहा, क्लियर। तो ये देख के आइडेंटिफाई कर दो, ये तो हो ही नहीं सकता, प्लस फाइव वाला तो बनेगा ही नहीं। यहां आ जाओ माइनस थ्री, ये भी नहीं बनेगा, ये प्लस फाइव ये भी नहीं बनेगा, क्लियर। तो कौन सा बनेगा, second. Nitrogen is relatively inactive element because, ये कह रहा है कि नाइट्रोजन कम रिएक्टिव, रीजन क्या है, तो नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड है, और ट्रिपल बॉन्ड होने की वजह से बॉन्ड बहुत छोटा है, और शॉर्ट बॉन्ड को ट्रिपल बॉन्ड को तोड़ने के लिए एनर्जी बहुत ज्यादा देनी पड़ती है, इसलिए ये लेस रिएक्टिव है। तो आप क्या बोलोगे इसके, अ, मतलब it atom, its atom has a stable electronic configuration, तो ये भी नहीं है। ऐसे तो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन है, हाफ फिल्ड है तो हाफ फिल्ड तो फॉस्फोरस का भी होता है। It has low atomic radius, atomic radius का बिल्कुल रोल हो सकता है रिएक्टिविटी, लेकिन वो तो ज्यादा बनाएगा उसको क्योंकि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी बढ़ती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी उच्च होती है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो इससे भी ऊंचा आपकी किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का उच्च होना तो रिएक्टिविटी को बढ़ाएगा, कम थोड़ा ही करेगा। ये गया, ये रहा डिसोसिएशन एनर्जी। ऐसा क्यों? हमेशा ध्यान रखना एक रिएक्शन के अंदर हमेशा एलिमेंट के एटम इन्वॉल्व होते हैं, न कि मॉलिक्यूल। तो अगर रिएक्शन करनी है N2 को तो पहले एटॉमिक में जाना पड़ेगा, एटॉमिक के लिए बॉन्ड तोड़ना है और यही एनर्जी ज्यादा है तो कैसे रिएक्ट करेगा, इसलिए आपका dissociation energy of its molecule is fairly high, बहुत ज्यादा हाई होती है, इस वजह से ये लेस रिएक्टिव माना जाता है। Next question, which of the following oxide is least acidic. हमेशा ध्यान रखना acidic strength of non metallic oxide and its oxy acid, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेज के। क्लियर? तो देखो फॉस्फोरस, फॉस्फोरस, आर्सेनिक, आर्सेनिक, तो फॉस्फोरस की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है, तो ये दो तो गए। अब इनमें आ जाओ, इसको टेन कर लेना भाई, टाइपिंग एरर, ये प्लस थ्री में और ये प्लस फाइव में, तो ऑक्सीडेशन स्टेज ज्यादा होगी तो ऑक्साइड की एसिडिक स्ट्रेंथ भी ज्यादा होगी। तो अब कौन बच गया, ये प्लस थ्री में, तो सबसे लीस्ट एसिडिक ये, सबसे ज्यादा पूछता तो ये हो जाता। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये दोनों ज्यादा एसिडिक है और इनमें भी प्लस फाइव की वजह से ये और भी ज्यादा एसिडिक हो गया, तो ज्यादा पूछता तो ये लीस्ट पूछ गया तो ये। Clear? Next, the basic character of a hydride of the fifth group elements decrease decreases in the order. पंचम वर्ग के तत्वों के हाइड्राइड के क्षारीय गुण निम्न क्रम में घटते हैं। तो आ जाओ, N H three, P H three, A S H three, S B H three और बी I H three की मैं बात करता हूं। टॉप टू बॉटम चल रहे हैं तो साइज क्या हो रही है सेंट्रल एटम की इंक्रीज।
और साइज इंक्रीज हो रही है तो सबके पास एक एक लोन पेयर, तो लोन पेयर थोड़ा डिफ्यूज हो गया, लार्ज साइज में फैल गया, तो ये क्या बोला जाएगा, लोन पेयर डेंसिटी डिक्रीज। और लोन पेयर डेंसिटी कम हो गई मतलब लोन पेयर डोनेटिंग नेचर कम हो गई, नेचर कम हो गई तो उसकी बेसिक स्ट्रेंथ कम हो गई, क्योंकि लेविस बेस तो वो है ना जो लोन पेयर इजीली डोनेट करे। तो ऑर्डर कौन सा हो गया, N H three, P H three, S H three, S B H three. Third is correct answer. Next, the structure formula of hypophosphorous acid. तो आपको हाइपोफॉस्फोरस पता होना चाहिए। ये क्या होता है, S three P O two, hybridization निकालो एस पी थ्री तो बनाओ। एक तो ऑक्सी एसिड में पी डबल बॉन्ड ओ होगा ही होगा, फिर बाकी बची भी ऑक्सीजन जोड़ दो, फिर भी नहीं हो रही तो एस पी थ्री में चार सिग्मा बॉन्ड होते हैं तो बाकी के हाइड्रोजन जोड़ दो, बन गए। अब भी हाइड्रोजन बच रहा है तो वो बची हुई ऑक्सीजन को दे दो। तो एक तो ओ एच होता है और दो पी एच बॉन्ड होते हैं और एक पी डबल बॉन्ड हो, कौन सा आ गया, ये रहा। First is correct answer. With reference to protonic acid which of the following statement is correct. तो देखो एन एच थ्री दिया है आपको और पी एच थ्री दिया है, इसके पास भी लोन पेयर है, इसके पास भी लोन पेयर है। प्रोटोनिक का मतलब कौन सा प्रोटॉन गेन पहले करेगा, तो देखो अभी बताया था इसकी साइज लार्ज है तो लोन पेयर डेंसिटी कम है, तो ये प्रोटॉन को लोन पेयर देगा लेकिन धीरे, ये फास्टली देगा। तो ये तो जल्दी से प्रोटॉन गेन करके एन एच फोर प्लस बनाएगा, ये थोड़ा स्लो बनाएगा। तो इससे ये प्रूव हो रहा है ये फास्टली प्रोटॉन गेन कर रहा है, इसका मतलब ये बेसिक ज्यादा है और ये बेसिक कम है। तो P H three more basic ना, P H three less basic N H three, बिल्कुल ये रहा आंसर। इक्वली तो हो ही नहीं सकते, लोन पेयर डेंसिटी में डिफरेंस है। P H three amphoteric, amphoteric तो है ही नहीं पी एच थ्री, क्लियर, और एन एच थ्री, ठीक है, तो ये हो गया। Next question, pick out the wrong statement, गलत स्टेटमेंट को आपको यहाँ पे देखना है। Nitrogen has the ability to form P pi P pi bond with itself, कि नाइट्रोजन नाइट्रोजन खुद के साथ P bond P pi P pi बनाता है कि बिल्कुल एक सिग्मा है और दो पाई बॉन्ड है और वो P pi P pi bond है, सही है। Bismuth form metallic bond in elemental, elemental में क्या होता है कि जिसका एलिमेंट है उसी के ढेर सारे एटम एक जगह इकट्ठे हो जाएंगे तो बिस्मिथ मेटल है, उसके पास बिस्मिथ के अदर एटम इकट्ठे होंगे तो कौन सा बॉन्ड बनेगा, मेटल है तो मेटेलिक बॉन्ड बनेगा, सही है। फिर cationization tendency is higher in nitrogen when compare, when compared with the elements of the same group. अगर खुद के ग्रुप से कंपेयर करें तो नाइट्रोजन की कैटाइनिएशन प्रॉपर्टी होती है वो सबसे ज्यादा होती है। देखते हैं सही है क्या, यहाँ आओ इसी फैमिली का बना लेते हैं सारे। ये नाइट्रोजन नाइट्रोजन, ये फास्फोरस फास्फोरस, ये आर्सेनिक आर्सेनिक और ये एंटीमनी। अब आगे चलते चलो बिस्मिथ के, ठीक है। तो एक चीज का ध्यान रखना, जो आपकी किसकी बात करें, कैटाइनिएशन प्रॉपर्टी की ना। कैटाइनिएशन प्रॉपर्टी है वो बॉन्ड डिवाइडेशन एनर्जी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है। मतलब सिंगल सिंगल बॉन्ड जितना ज्यादा स्ट्रांग होगा तो चेन उतनी बनती जाएगी, टूटेंगी नहीं वो चेन। और बॉन्ड डिवाइडेशन एनर्जी साइज के इन्वर्सली होती है। कैसे, साइज बड़ी होगी तो बॉन्ड बड़ा होगा, बॉन्ड बड़ा होगा तो कमजोर होगा। तो आ जाओ इधर जा रहे हैं तो साइज कम हो रही है, बढ़ रही है, और साइज बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है मतलब बॉन्ड डिवाइडेशन एनर्जी कम हो रही है, तो बॉन्ड डिवाइडेशन एनर्जी का ऑर्डर ये आया। लेकिन एक चीज देखो, हालाँकि सबसे ज्यादा इसका होना चाहिए, लेकिन नाइट्रोजन बहुत छोटा है और छोटा फेवरेबल है, लेकिन इसके आउटर सेल में फाइव इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक ने तो बॉन्ड बना लिया, अगर सिंगल बॉन्ड बनाए तभी तो चेन बनाएगा ना, तो बाकी के फोर इलेक्ट्रॉन बच रहे हैं, तो फोर स्क्वायर फोर स्क्वायर में, तो इसकी स्मॉल साइज की वजह से ये इलेक्ट्रॉन पास में आ गए तो इनमें हाईली रिपल्सन होता है और ये बॉन्ड इजीली टूट जाता है, सिंगल बॉन्ड होता है तो, तो इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी थोड़ी कम हो जाती है। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी अब किसकी बच गई है, इसमें भी चार इलेक्ट्रॉन चार इलेक्ट्रॉन, लेकिन फास्फोरस लार्ज साइज है तो वो इलेक्ट्रॉन्स का आपस में जो रिपल्सन होता है, इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन, वो थोड़ा कम हो जाता है। तो सबसे ज्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी इसकी है, तो कैटाइनिएशन प्रॉपर्टी भी सबसे ज्यादा इसकी होगी, दिख रहा है ना, इसका मतलब ये वाला स्टेटमेंट फॉल्स है। फिर nitrogen has higher first ionization enthalpy when compared with other elements of the same group. खुद के ग्रुप से आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा रखता है, बिल्कुल, जिसके साइज जितनी स्मॉल होगी उसकी आयनाइजेशन एनर्जी उतनी ही ज्यादा होगी। तो अपने ग्रुप में सबसे स्मॉल है नाइट्रोजन, इसलिए उसकी आयनाइजेशन एनर्जी सबसे ज्यादा है। Next, the following two reactions of H N O three with zinc are given as, ठीक है, इक्वेशन आर नॉट बैलेंस्ड, कोई जरूरत नहीं भाई। एच एन ओ थ्री की जिंक के साथ ये रिएक्शन हो रही है तो एक्स और वाई आपको आइडेंटिफाई करना है। तो एक बहुत प्यारी चीज देने वाला हूं, ध्यान दो भाई। Negative S R P metal, positive S R P metal, समझ गए ना, नेगेटिव इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज से बात कर रहा हूं, और नॉन मेटल्स, ठीक है। पहला मैं दे रहा हूं कंसंट्रेटेड हो मान लो एच एन ओ थ्री, ठीक है, तो एक तो बनेगा metal nitrate, metal nitrate, dilute H N O three O, ये थोड़ा यहां लिख देता हूं, डाइल्यूट एच एन थ्री ओ, तो डाइल्यूट एच एन थ्री ओ तो एक तो बनेगा मेटल नाइट्रेट, ये तो सेम है ना, और वेरी डाइल्यूट हो एच एन ओ थ्री, तब भी बनेगा मेटल नाइट्रेट। तो एक चीज तो आपने देखा ना, कॉमन बन रही है क्या, मेटल नाइट्रेट, लेकिन यहां पे बनेगी साथ में NO2, यहां पे साथ में बनेगी N2O बोल दो या NH4NO3 बोल दो। ऐसा क्यों बोल रहा हूं, देखो जब भी ये कंसंट्रेट से ये दो प्रोडक्ट बनेंगे, डाइल्यूट से करेगा तो ये दो प्रोडक्ट बनेंगे। ये इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि अमोनियम नाइट्रेट है, अगर आप इसको हीट करते हो ना तो N2O plus यही निकलेगा, N2O ही तो बनेगी ना ये, इससे भी, तो एक ही बात है, ठीक। और यहाँ पे या तो बनेगा N, साथ में NH4OH, या आप बोल सकते हो NH3, या आप बोल सकते हो NH2OH। फिर पॉजिटिव SRP है तो वही मेटल नाइट्रेट, यहां पे भी मेटल नाइट्रेट पॉजिटिव है, SRP वाले वेरी डाइल्यूट से रिएक्शन नहीं करते। साथ में क्या बनाएगा यहां पे NO2, यहां पे बनाएगा NO, और इनकी बात करें तो ये बनाएंगे ऑक्सी एसिड नॉन मेटल और साथ में NO2, और इनसे रिएक्शन करेंगे नहीं। क्लियर? ये टेबल स्क्रीनशॉट ले लो। अब आओ जिंक, जिंक कैसा है, हाइड्रोजन से ऊपर आता है, नेगेटिव SRP है, तो कंसंट्रेट के साथ क्या बनेगा, मेटल नाइट्रेट बनेगा, तो कंसंट्रेट के मेटल नाइट्रेट साथ में NO2, तो NO2 बनेगा, तो ये X हो गई NO2। फिर डाइल्यूट है, वेरी डाइल्यूट नहीं है, डाइल्यूट है, तो नेगेटिव SRP dilute के साथ या तो N2O या NH4NO3, तो या तो ये N2O है आपकी या NH4NO3 है, तो ऐसा ऑप्शन कहाँ है, ये रहा, दिख रहा है, तो फोर्थ आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। Okay, next question, which one is correct statement. आपको यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट देखना है किसके लिए, H three P O four और H three P O three के लिए। तो आ जाइए H three P O four, तो इसकी स्ट्रक्चर क्या होती है, double bond O, O H, O H, O H, ये कैसा है, ट्राइबेसिक है। फिर आ जाओ H three P O three दे रखा है तो इसका ही स्ट्रक्चर बना लो, ये कैसा है, डाइबेसिक है।
पता कैसे चला? सेंटर से डायरेक्ट कितना OH जुड़ा हुआ है वो उसकी बेसिसिटी बताता है, और सेंटर से डायरेक्ट कितना H प्लस H जुड़ा हुआ है वो उसकी रिड्यूसिंग स्ट्रेंथ बताता है। आ जाओ, basicity of H3PO4 and H3PO3 is three three, गलत है। एसिडिटी बेस ऑक्सी एसिड के लिए एसिड है, एसिड के लिए बेसिसिटी देखी जाती है हमेशा, ये गया। फिर basicity of H three P O P O four and H three P O three three and two, बिल्कुल इसकी तो थ्री है और इसकी टू है, तो ये आपका करेक्ट स्टेटमेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। The correct order of acidic nature of oxide is in the order. तो मैंने कहा था ऑक्साइडों की एसिडिक स्ट्रेंथ उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है। तो एसिडिक नेचर ऑफ ऑक्साइड ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होगी पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट के। तो ये देखो प्लस वन में है, ये प्लस टू में है नाइट्रोजन, यहाँ नाइट्रोजन प्लस थ्री में, ये नाइट्रोजन प्लस फोर में, ये नाइट्रोजन प्लस फाइव में, ये नाइट्रोजन की लिख रहा हूं यहाँ पे। तो ऑक्सीडेशन स्टेज बढ़ रही है इसलिए इनकी एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ रही है। Next question, which of the statement given है बिलो इज इनकरेक्ट। नीचे दिए गए कथनों में कौन सा गलत है? तो मैंने क्या कहा था, ऑक्सी एसिड को आप एनहाइड्राइड में बदल सकते हो और एनहाइड्राइड वापस ऑक्सी एसिड में बदल सकता है, दोनों की ऑक्सीडेशन स्टेज सेम रहेगी, ऑक्सीडेशन स्टेज नहीं बदलेगी। तो ये एनहाइड्राइड है, किसका है देख लो, ये प्लस सेवन में है, तो प्लस सेवन का ऑक्सी एसिड क्या होगा, H C L O four. तो इसका जब भी हाइड्रोलाइसिस कराओगे ये बनेगा परक्लोरिक एसिड प्लस सेवन वाला। तो बिल्कुल ये एन परक्लोरिक एसिड का ही तो एनहाइड्राइड है, ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन अपने को क्या देखना है, इनकरेक्ट। फिर ओ थ्री बेंट है, देखते हैं, डबल बॉन्ड ओ, ये कोऑर्डिनेट और ये लोन पेयर, तो बिल्कुल बेंट है, एंगुलर बोल सकते हो आप इसको या वी शेप बोल सकते हो, ये भी सही है। आइसो इलेक्ट्रॉनिक है क्या, ओ एन एफ इसके साथ, तो आ जाओ ओ एन एफ, जितना इसका एटॉमिक नंबर है वही उसके इलेक्ट्रॉन है, तो आठ सात पंद्रह, पंद्रह और नौ चौबीस, ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन हो गए। आ जाओ एन ओ टू माइनस सात और आठ इसके, तो सेवन एट एट सिक्सटीन सिक्सटीन और सेवन ट्वेंटी थ्री, एक गेन कर लिया मतलब जुड़ गया, तो ट्वेंटी फोर इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल आइसो इलेक्ट्रॉनिक है, ये भी सही है। O F two is an oxide of fluorine, नहीं भाई ये ऑक्साइड नहीं है, फ्लोराइड है। फ्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ऑक्सीजन से ज्यादा है, तो इसलिए फ्लोरीन का कभी ऑक्साइड नहीं बनेगा, उसका हमेशा फ्लोराइड ही बनेगा, क्योंकि हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है उस पर नेगेटिव होगा, जिस पे नेगेटिव होता है आइड उसके लगता है। तो ये फॉल्स स्टेटमेंट है फोर्थ।
ओके, समझ में आ रहा है ना? The highest catenation ability is shown by, तो मैंने अभी बताया था कैटाइनिएशन जो प्रॉपर्टी होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, और ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है साइज। तो आ जाओ, कौन सा दिया है ये? 16 ग्रुप दिया है, तो आ जाओ, oxygen oxygen, sulphur sulphur, selenium selenium, tellurium tellurium बना दिया, ठीक है। अरे कैटाइनिएशन में सिंगल बॉन्ड देखा जाता है क्योंकि चेन बनाएगा तो सिंगल बॉन्ड बनाते हुए चेन देखी जाएगी, ठीक है। तो आ जाओ, नीचे जा रहे हैं तो साइज इंक्रीज, साइज इंक्रीज तो bond length increase, bond length increase तो स्ट्रेंथ कम, स्ट्रेंथ कम तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी भी कम, तो ये ऑर्डर आएगा। फिर वही चीज होनी तो इसकी सबसे ज्यादा चाहिए, लेकिन वही इसके आउटर सेल में 6 इलेक्ट्रॉन होते हैं, एक बॉन्ड बना लिया तो 5 बच रहे हैं, तो स्मॉल साइज की वजह से ये इलेक्ट्रॉन पास में आ गए तो इनमें हाईली रिपल्सन लग गया, और रिपल्सन ज्यादा लग गया तो ये बॉन्ड इजी गोइंग ब्रेक हो जाएगा, तो इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी यहाँ आ जाएगी। तो अब सबसे ज्यादा बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी किसकी है? सल्फर की, तो कैटाइनिएशन प्रॉपर्टी भी सबसे ज्यादा किसकी हो जाएगी? सल्फर की। Clear? Next, the increasing order of atomic radii of the following group 13। Atomic radii का ऑर्डर बताना है, तो आ जाओ 13 ग्रुप एल्यूमिनियम से दिया है तो एल्यूमिनियम, गैलियम, इंडेनियम और थैलियम। तो कहा जाता है कि इसकी साइज ऑलमोस्ट सेम होती है, इसकी सेम होती है, बाकी तो इंक्रीज ग्रुप में बढ़ती है, लेकिन यहाँ सेम क्यों गई? ड्यू टू ट्रांजिशन कंट्रैक्शन। लेकिन फिर भी ऑर्डर देना चाहिए ना, तो एल्यूमिनियम से छोटा होता है कौन आपका? गैलियम। और यहां पे आ गया रीजन है due to lanthanoid contraction, L N लिख रहा हूं लेंथेनॉइड को ना, कॉन्ट्रैक्शन। और फिर भी ऑर्डर देना चाहें तो इंडेनियम से लार्ज ही होगा थोड़ा बहुत थैलियम, ये एक्चुअल ऑर्डर। क्लियर? तो सही ऑर्डर क्या आ गया? सबसे बड़ा तो छोटा कौन आ गया? गैलियम, इससे बड़ा कौन आ गया? एल्यूमिनियम, इससे बड़ा इंडेनियम और सबसे बड़ा थैलियम। कौन सा आंसर आ गया? Second answer is correct. Clear? Transition contraction और लेंथेनॉइड कंट्रैक्शन अपन ने बात कर ली थी डी ब्लॉक में। Next, the incorrect statement among the following is, ठीक है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट ढूंढना है, फिर से ध्यान दो, असत्य कथन। आ जाओ, C sixty is an allotropic form of carbon, बिल्कुल फ्लोरीन, याद है ना, फ्लोरीन 60 और फ्लोरीन 70 ये दोनों एलोट्रोप है कार्बन के, तो ये बात तो सही है। O three is O three is an allotropic form of, बिल्कुल ओजोन ऑक्सीजन का एलोट्रोपिक फॉर्म है। फिर S eight is only allotropic form of sulphur, ये बात गलत है, ओनली लगाना गलत है। एलोट्रोपिक फॉर्म तो हो सकती है क्योंकि अल्फा और बीटा सल्फर एस एट फॉर्म में ही होती है। इसके अलावा सल्फर हमेशा रहता ही ऑक्टा एटॉमिक फॉर्म में, ऑक्टा एटॉमिक मॉलिक्यूल है ये, इसका मतलब ये इसकी मॉलिक्यूलर पोजीशन को भी बता रहा है। तो ये स्टेटमेंट आपका फॉल्स है। फिर आता है red phosphorus is more stable in air than white phosphorus, बिल्कुल ये बात आपकी सही है। ऐसा क्यों? ये व्हाइट फॉस्फोरस होता है ना, उसकी स्ट्रक्चर यूँ होगी, क्लियर। ये 60 डिग्री का एंगल होता है, सबके साथ एक एक लोन पेयर है, एस पी थ्री हाइब्रिड है ये हर फॉस्फोरस। तो बॉन्ड एंगल बहुत कम है, इसकी वजह से इस स्ट्रक्चर में स्ट्रेन आ जाएगा, तनाव आ जाएगा, तो ये जल्दी टूट जाएगी, मतलब मोर रिएक्टिव है। बाकी रेड फॉस्फोरस में, ये तो व्हाइट की बात कर रहे हैं, रेड फॉस्फोरस हो गया तो उसमें पी फोर की एन यूनिट आपस में जुड़ना शुरू हो जाती है, मतलब हाईली पोलराइजेशन शुरू हो चुका है। ये आगे यूँ, ये यूँ, इस वजह से क्या हो गया, पोलराइजेशन होने की वजह से इसकी रिएक्टिविटी कम हो जाएगी और डेंसिटी बढ़ जाएगी। और ऐसे ब्लैक फॉस्फोरस आएगा, ब्लैक फॉस्फोरस तो हेक्सागोनल फॉर्म में चला जाता है, और भी ज्यादा और भी ज्यादा पैकिंग हो जाएगी, समझ रहे हो ना। ऐसे ये इधर आगे वो वही चैन आपस में यूँ जुड़ना शुरू हो जाएँगे। तो अगर डेंसिटी की बात करें, डेंसिटी, तो इसको याद रखने का तरीका, रंग जितना गहरा होगा डेंसिटी उतनी ज्यादा। तो सबसे कम व्हाइट, फिर रेड और फिर ब्लैक। और रिएक्टिविटी उल, जस्ट उल्टा, जो जितना चमकीला होगा उतना ज्यादा रिएक्टिव होगा। तो ब्लैक से ज्यादा शाइनिंग कौन देता है आपका? रेड, रेड से ज्यादा व्हाइट। तो जितना कलर कम उतनी रिएक्टिविटी ज्यादा। Clear? Next, when concentrate H2SO4 comes into contact with sugar, it becomes black due to, तो शुगर क्या होती है? C twelve H twenty two O eleven. तो ये जब कंसंट्रेट H two S O four के साथ आती है तो डिहाइड्रेशन हो जाता है इसका, ब्लैक कार्बन बन जाएगा और ग्यारह एच टू ओ निकल जाएँगे। तो कार्बन ब्लैक बनने का रीजन क्या है? Dehydration. Clear? Next, ozone is obtained from oxygen. Oxygen से ओजोन कैसे बनता है? तो एक चीज का ध्यान रखना, O3 से O2 जाना एक स्पॉन्टेनियस प्रोसेस है, ये तो एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, और O2 से O3 की जाना ये एंडोथर्मिक प्रोसेस है, और इसके लिए साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज काम में लिया जाता है। ठीक है, नीरव विद्युत विसर्जन या शांत, ये याद रख लेना, प्रिपरेशन मेथड है ओजोन का। Next, Which of the following statement regarding sulphur is incorrect? Sulphur के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट है जो इनकरेक्ट है? आ जाओ। S two molecule is paramagnetic. देखो ऑक्सीजन सल्फर यही तो आता है ना, तो एस टू आपको पता है इसके पास कितना होता है, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होता है, किसमें, पाई स्टार में, कौन सा, टू पी। वैसे ही सेम अगर ये एस टू में हुआ तो इसके पास भी दो अनपेड होगा, जैसे इसकी एमओटी भरी जाएगी वैसे इसकी, बस बस इसमें इतना ध्यान रखेगा पाई स्टार थ्री पी में होगा, दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होगा। तो ये पैरामैग्नेटिक है तो ये भी होगा, ठीक है, जैसा ओ टू है वैसा, तो ये बात तो सही है। फिर कह रहा है then vapour pressure at 200 Celsius consist mostly of S eight ring. बिल्कुल अगर टेम्परेचर आपका कम होता है तो ये हमेशा ध्यान रखना ऑक्टा एटॉमिक मॉलिक्यूल होता है, एस एट रिंग फॉर्म में ये पाया जाता है, यूँ क्राउन शेप, क्लियर। फिर हाँ टेम्परेचर अगर हाई कर देते हैं तो ये मेनली एस टू में कौन आपका क्या होगा, प्रेजेंट करेगा। क्लियर। तो एस टू फॉर्म में कैसे करेगा, ठीक वैसे जैसे ओ टू, लेकिन हाई टेम्परेचर पे, तो ये बात भी सही है। फिर आता है the oxidation state of sulphur is never less than plus four in its compound, कि इसकी प्लस फोर से कम ऑक्सीडेशन स्टेज पॉसिबल नहीं है सल्फर की उसके कंपाउंड में, क्यों नहीं है भाई? देखो आओ एस टू एस ये रही माइनस टू, बिल्कुल सिंपल सी चीज है, ये लो एस थ्री एस ओ टू, इसमें कितनी है, प्लस टू ऑक्सीडेशन स्टेज है, S two S sorry S three S O sorry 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 structure गलत बना दी, एच टू एस ओ टू, इसमें ये प्लस टू है। क्लियर, ये आपको ध्यान रखना है। तो ये प्लस टू दे सकता है, तो प्लस देखो सल्फर कौन सी दे सकता है, माइनस टू दे दे, सल प्लस टू दे दे, प्लस फोर दे दे, तो प्लस फोर से तो कम बहुत सारी दे रहा है ये अपने कंपाउंड में, तो ये आपका इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। Next, an example of a neutral, तो याद रखो न्यूट्रल ऑक्साइड का एग्जाम्पल, नाइट्रोजन के दो होते हैं, नाइट्रस ऑक्साइड जिसको लाफिंग गैस बोलते हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड, और कार्बन का एक होता है सीओ, कार्बन मोनोऑक्साइड। तो कौन सा आ गया, ये आ गया। बाकी ये मेटेलिक ऑक्साइड है, बेसिक है, ये नॉन मेटेलिक ऑक्साइड है, एसिडिक है, और ये जिंक, जिंक एक एम्फोटेरिक मेटल है, इसका ऑक्साइड एम्फोटेरिक होगा, तो ये एम्फोटेरिक है। Which of the following statement regarding ozone is not correct? Not correct, okay, incorrect statement देखना है फिर से ओजोन के रिगार्डिंग। तो एंगुलर होता है, मैंने अभी बताया था, O double bond O coordinate O, ये लो फिर ये सही हो गया। The ozone is resonance hybrid of two, बिल्कुल दो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर होंगी, इस बार कोऑर्डिनेट इधर बना दो, ये लो, ये भी सही है। Oxygen, the oxygen oxygen bond length in ozone is identical with the molecular oxygen. देखो इसका बॉन्ड ऑर्डर निकालो, पॉलीएटॉमिक स्पीसीज का बॉन्ड ऑर्डर कैसे निकालते हो, टोटल बॉन्ड दो और एक तीन अपॉन रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर कितनी दे रहा है दो, तो बॉन्ड ऑर्डर आ गया 1.5। जबकि ऑक्सीजन डाइएटॉमिक है, एमओटी से निकाल लो, बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है दो, और आपको पता है बॉन्ड ऑर्डर जो बॉन्ड लेंथ होती है वो बॉन्ड ऑर्डर के इनवर्सली होती है। तो देखा जाए तो बॉन्ड लेंथ इसकी ज्यादा होगी और इसकी कम होगी, ओजोन की बॉन्ड लेंथ ज्यादा होती है तो आइडेंटिकल कहाँ होगी, ये फॉल्स है। क्लियर। इसके अलावा वायु के शुद्धिकरण के लिए ओजोन रोगाणुनाशी, ओजोन रोगाणुनाशी कर उपयोग में ली जाती है, वही ये सिंपल सी चीज है, वायु के शुद्धिकरण में काम में आती है, जर्मीसाइड के रूप में ये काम में आती है, ये बात भी सही है। तो रॉन्ग स्टेटमेंट देखना था, थर्ड is wrong statement, तो आपका थर्ड आंसर हो गया। Next, in which pair of ion both the species contain S S linkage. S S linkage देखो किसमें है, पहला तो ये आ गया टेट्राथायोनेट, बना के देखो, sulphur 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 sulphur, double bond oxygen double bond oxygen double bond oxygen O minus, तो बिल्कुल एस एस लिंकेज इसमें है। इसके बना के देखो थायोसल्फेट, अगर एक ऑक्सीजन को सल्फर से रिप्लेस कर दिया जाए तो थायो यूज होता है, तो थायोसल्फेट बोल रहा हूं इसको, सल्फेट से ही एक ऑक्सीजन चलेगी, तो ये रहा एस एस लिंकेज, इसमें भी है। यहां जाओ, ये इसको ठीक कर लेना भाई, टू आएगा। इसकी स्ट्रक्चर बनाए, एस ऑक्सीजन, फिर S double bond O double bond O O minus double bond O double bond O O minus, तो इसमें एस एस लिंकेज नहीं है। इसकी बना लो, मार्शल एसिड से बनाइए, इसमें परोक्सी लिंकेज होता है भैया, double bond O double bond O O minus double bond O double bond O O minus, इसमें भी नहीं है। यहाँ आ जाओ, ये रहा, इसमें है, ये टू कर लेना, ये रहा, इसमें नहीं है। यहाँ आ जाओ, वो रहा, इसमें नहीं है, ये रहा, इसमें है, तो दोनों में किसमें है, सिर्फ फर्स्ट में, तो first is correct answer. Next, when chlorine react with the cold and dilute solution of sodium hydroxide the products obtained are. ये कह रहा है अगर क्लोरीन की रिएक्शन मैं किससे करवा दूं, डाइल्यूट एंड कोल्ड NaOH से, तो क्या बनेगा, तो आ जाओ, तो ये बनता है NaCl plus NaOCl, disproportionation reaction होता है, मतलब क्लोरीन यहाँ जीरो से यही तो प्लस वन में जाएगा और यही माइनस वन में जाता है।
मतलब क्लोराइड बन जाएगा प्लस OCl minus बन जाएगा। लेकिन ये इसकी जगह मैं Cl2 की रिएक्शन किससे करवा देता हूं रे, हॉट एंड कंसंट्रेट NaOH, तो भी वही डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन होगी, NaCl और ये बनेगा NaClO3, तो ये प्लस फाइव में चली जाएगी इस बार, क्लियर। बाकी ये माइनस, तो क्या बनेगा, Cl minus बनेगा और ClO3 minus बनेगा। तो आपके पास क्या ले रहा है, डाइल्यूट, तो डाइल्यूट ले रहा है तो ये बनेगा। कंसंट्रेट लेता तो प्रोडक्ट आपके क्या होते, ये, ये कंसंट्रेट के प्रोडक्ट हैं और ये डाइल्यूट के प्रोडक्ट है। Clear. Next question, which of the following is use in preparation of chlorine. तो देखो MnO2 को यूज में ले सकते हैं क्या, तो आ जाओ इस पर HCl का अटैक करवा दो तो MnCl2 H2O plus Cl2 बिल्कुल बनता है, ये यूज में आता है। इसको ले सकते हैं क्या, बिल्कुल HCl मिलाओ तो KCl बनेगा, MnCl2 बन जाएगा, H2O बन जाएगा और Cl2 बन जाएगी, डाइक्लोरीन बन जाएगी। इसका मतलब है उससे भी बन सकता है, बहुत ये आ जाएगा। आइदर MnO2 और MnO4, either MnO2 nor MnO4 ये होना चाहिए था, ठीक है, आइदर और मतलब इनमें से, तो आपका ये दोनों ही काम में आते हैं। क्लियर, तो आपका आंसर हो जाएगा third. Next, which of the following statement is not true. HF is stronger acid than HCl। तो आओ देखो इसमें एक चीज देख लेते हैं, ये हाइड्राइड है, हाइड्राइडों की, नॉन मेटेलिक हाइड्राइडों की एसिडिक जो स्ट्रेंथ होती है ना वो बॉन्ड लेंथ से बताई जाती है ग्रुप में। हाइड्राइडों की, नॉन मेटेलिक हाइड्राइडों की acidic strength, acidic strength of non metallic hydride ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इन पीरियड और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है bond length, sorry directly proportional to होती है बॉन्ड लेंथ इन ग्रुप। ये किसमें बताएंगे, ग्रुप में। तो आ जाइए यहाँ पे H F S C L group की बात कर रहा है टॉप टू बॉटम, तो इससे लार्ज साइज इसकी है तो बॉन्ड लेंथ ज्यादा है, बॉन्ड लेंथ ज्यादा है तो एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा है। तो ये कह रहा है एच एफ एस सी एल से H F is stronger acid than H C L, और आपको क्या देना है, not true, तो पहला ही ट्रू नहीं है। फिर Among halide ion iodide is the most powerful reducing agent. ये कह रहा है कि हेलाइड आयनों में आयोडाइड सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट माना जाता है। तो बिल्कुल सिंपल सी चीज है। इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज क्या है, ऊपर से नीचे जाने पर एसआरपी बढ़ती है, मतलब मानक अपचयन विभव, स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल का मान बढ़ता है। जिसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल जितना ज्यादा होगा उतना ही अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट माना जाएगा। तो एसआरपी में सबसे नीचे कौन आता है, आयोडाइड, मतलब उसकी एसआरपी सबसे ज्यादा है और एसआरपी सबसे ज्यादा है तो वो अच्छा रिड्यूसिंग एजेंट है, ये बात तो सही है। फिर फ्लोरीन एक अकेला हेलोजन है जो परिवर्तनशील ऑक्सीकरण अवस्था नहीं देता, मतलब fluorine is the only halogen that does not show a variable, भी रह गया बीच में वेरिएबल है ना, ऑक्सीडेशन स्टेट, जो वेरिएबल ऑक्सीडेशन स्टेट देता है। तो एक चीज का ध्यान रखना, फ्लोरीन के पास एक तो वेकेंट डी ऑर्बिटल नहीं है, इसलिए ये वैलेंसी एक्सपेंड नहीं कर पाता है। दूसरा हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव है तो ये सिर्फ माइनस में ही देगा, इसलिए ध्यान रखना फ्लोरीन का क्या होता है, टू सेवन होता है, तो एक इलेक्ट्रॉन गेन ही करेगा सिर्फ, और एट मतलब ये सिर्फ माइनस वन एक ही ऑक्सीडेशन स्टेट देता है। किस वजह से, अपनी हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वजह से, एब्सेंस ऑफ डी ब्लॉक, ठीक। फिर HOCl is stronger acid than HOBr, तो ये ऑक्सी एसिड है, ये क्या है, हाइड्राइड है। ऑक्सी एसिड और ऑक्साइड के लिए मैंने बताया था कि उनकी जो एसिडिक स्ट्रेंथ होती है वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से देखी जाती है। देखो हाइड्राइड की तो एसिडिक स्ट्रेंथ पीरियड में चलेंगे तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से, और ग्रुप में चलेंगे तो बॉन्ड लेंथ से। लेकिन ऑक्सी एसिड या ऑक्साइड है तो पीरियड में चलेंगे चाहे ग्रुप में चलेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से, और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू। तो देखो ये ऑक्सी एसिड है, तो अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से तो इसकी तो 3.0 है और इसकी 2.8 है, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा उसकी एसिडिक स्ट्रेंथ ज्यादा, तो HOCl ज्यादा होगा। तो हमेशा ध्यान रखना एसिडिक स्ट्रेंथ HF से ज्यादा HCl hydride में, फिर HBr और फिर HI। लेकिन ऑक्सी एसिड की बात करें ना जस्ट उल्टा, HOF की सबसे ज्यादा, फिर HOCl, फिर HOBr और सबसे कम HOI। तो HOCl is stronger, बिल्कुल सही बात है, HOCl HOBr से ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, ये भी सही है। तो फर्स्ट आपका इनकरेक्ट था तो मैं फर्स्ट के साथ जाऊंगा। Next question, which one of the following order is not according with the property state against it. ये कह रहा है कि कौन सा प्रक्रम है, कौन सा क्रम है जो आगे दी हुई प्रॉपर्टी से मैच नहीं कर रहा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी में कोई वेरिएशन नहीं होता। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है साइज। तो देखो साइज कम हो रही है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो रही है, सही है। फिर बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी, तो आ जाओ fluorine fluorine chlorine chlorine bromine bromine और आयोडीन आयोडीन। तो मैंने आपको क्या कहा था कि साइज जब बढ़ती है तो बॉन्ड लेंथ कम होती है, बॉन्ड लेंथ कम होती है तो बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी बढ़ती है।
तो इधर देखो साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही है, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही है तो बॉन्ड डिसोसिएशन भी कम हो रही है, तो बॉन्ड डिसोसिएशन कम। क्लियर। फिर उसके बाद में इसकी तो सबसे ज्यादा होनी चाहिए, लेकिन क्या होता है यहाँ पे स्मॉल साइज और ये जो इलेक्ट्रॉन आ गए वो पास में आ गए छोटी साइज होने की वजह से इसके, तो इनमें इंटर इलेक्ट्रॉनिक रिपल्सन ज्यादा हो गया तो ये जल्दी टूट जाएगा, इसलिए इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी यहाँ आ जाएगी। क्लियर। हालांकि इसमें भी सिक्स सिक्स इलेक्ट्रॉन है जो रिपल्सन देते हैं, लेकिन क्लोरीन की साइज लार्ज है इसलिए वो थोड़े दूर पड़े हैं तो रिपल्सन कम है। तो ये वाला आपका यहाँ आना चाहिए था, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। फिर ऑक्सीडाइजिंग पावर, तो ये मैंने बिल्कुल आपको पढ़ाया पीरियडिक टेबल में, सबसे स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग ये होता है, फिर ये होता है, फिर ये, फिर ये, याद रखो इसको। फिर रीजन मेरा बताया हुआ है पीरियडिक टेबल जब करवाई थी। H I, H B R, H C L, H F, acidic property in water. Water में एसिडिक प्रॉपर्टी की अगर बात करें तो मैंने अभी बताया था आपको, ये क्या है, हाइड्राइड है। हाइड्राइड की एसिडिक स्ट्रेंथ किससे दी जाती है, ग्रुप के अंदर बॉन्ड लेंथ से, जिसकी बॉन्ड लेंथ ज्यादा वो ज्यादा एसिडिक। तो फ्लोरीन से बड़ा क्लोरीन, क्लोरीन से बड़ा ब्रोमीन, ब्रोमीन से बड़ा आयोडीन, इसका मतलब बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है तो एसिडिक स्ट्रेंथ भी बढ़ रही है, सही है। तो फॉल्स स्टेटमेंट कौन सा है, second. Next question, which one of the following order is correct for the bond dissociation enthalpy of halogen molecules? निम्नलिखित में कौन सा क्रम हेलोजनों की आबंध एंथैल्पी के लिए, अभी तो बताया था, ये रहा second. Clear. Next, among the following which one is wrong statement? Wrong statement ढूंढना है। I three की I three plus has bent geometry, ये ज्योमेट्रिकल शेप की बात कर रहा है, ठीक है। तो आ जाओ, I three plus इसमें हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, एस पी थ्री, तो आयोडीन, ये आयोडीन, ये आयोडीन, इसके पास ये दो लोन पेयर हो गए, तो बिल्कुल मुड़ी हुई ज्योमेट्री रख रहा है ये, ज्योमेट्रिकल शेप की बात कर रहा है, ये ज्योमेट्रिकल, ज्योमेट्रिकल शेप की बात कर रहा है। क्लियर। नेक्स्ट आ जाओ, P H five B C L, देखो पहले तो इसकी देखो do not exist, बिल्कुल सही बात है, एग्जिस्ट नहीं करते भाई, ये भी सही है। अब देखो ये एग्जिस्ट कैसे नहीं करते, ये सिक्स पीरियड के ही तो है ना, सिक्स पीरियड में इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट कहाँ रहता है, थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन ग्रुप में ज्यादा रहता है, सिक्सटीन में भी रहता है, लेकिन इन तीन में ज्यादा होता है। तो यहाँ प्लस थ्री और प्लस फाइव दो ऑक्सीडेशन स्टेट देगा, क्यों, ये पंद्रहवें ग्रुप का है, इसका कॉन्फ़िगरेशन एन एच टू और एन पी थ्री, अगर इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट ज्यादा हो गया तो प्लस तीन ऑक्सीडेशन स्टेज, नहीं तो प्लस पांच, तो सिक्स पीरियड में इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट सबसे ज्यादा लगता है, मतलब प्लस थ्री ज्यादा स्टेबल है, तो B C L five plus five में है, इसकी स्टेबिलिटी कम है, तो ये आना चाहता है किसमें, प्लस थ्री में, तो बी सी एल थ्री में आ जाएगा, बी आई सी एल थ्री में आ जाएगा, इस वजह से ये एग्जिस्ट नहीं करता। फिर आ जाओ पी एच फाइव, तो फॉस्फोरस के पास ग्राउंड स्टेट में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, तीन, कैसे कॉन्फ़िगरेशन देखो, कॉन्फ़िगरेशन देखें तो argon sorry neon three S two three P three, तो पी में तीन अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है तो तीन हाइड्रोजन तो यहां जुड़ देंगे। अब दो और जोड़ने हैं तो थ्री एस से इलेक्ट्रॉन कहां भेजना पड़ेगा, फोर डी में, सॉरी थ्री डी में, यहां से एक इलेक्ट्रॉन। तो हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है तो वो थ्री एस से इलेक्ट्रॉन को एक्साइटेड करके थ्री डी में लेकर ले नहीं जा सकता, एनर्जी डिफरेंस बहुत ज्यादा है और हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बहुत कम है, तो ये उत्तेजन संभव नहीं है, ऐसा एक्साइटेशन पॉसिबल है नहीं है। इसका मतलब पी एच फाइव नहीं बनेगा, सिर्फ पी एच थ्री बनेगा, तो ये भी सही है। फिर P pi D pi bonds are present in SO two. जब मैंने केमिकल बॉन्डिंग बताई थी तो कहा था कि एसओ टू और एसओ थ्री में पहला bond P pi P pi, बाकी सारे पी पाई डी पाई। ये याद रखने की ट्रिक है। कैलकुलेट कैसे करते हैं तो आप केमिकल बॉन्डिंग का पंच देख लीजिएगा, पंच नंबर सोलह, ठीक है। तो S double bond O double bond O, यही तो स्ट्रक्चर होती है एसओ टू की। तो पहला bond P pi P pi, तो ये तो मान लो पी पाई पी पाई, तो दूसरा पाई बॉन्ड कैसा होगा, पी पाई डी पाई, तो बिल्कुल इसमें प्रेजेंट है, ये भी सही है। तो अभी तक तो सब ठीक चल रहा है, आगे चले। ये इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या आएगा, एस पी थ्री डी, ठीक है। तो इसमें क्या आ जाएगा, selenium fluorine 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 fluorine, ये कैसा आएगा, सीसा शेप। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या है, एस पी थ्री, तो carbon hydrogen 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 hydrogen, कैसा आएगा, टेट्राहेड्रल शेप। इनकी शेप अलग है, और जबकि ये बोल रहा है सेम शेप है, तो ये बात गलत है, ये हजम नहीं हुई बात। दिख रहा है साफ साफ, ये तो सीसा शेप में है और ये टेट्राहेड्रल है, तो आंसर कौन सा हो गया, fourth. Next question, which one below is pseudo halide. Pseudo halide कौन से होते हैं, जो हेलाइड की जैसे प्रॉपर्टी दें वो स्यूडो हेलाइड है। हेलाइड क्या होता है, हेलाइड आपका एच एक्स भी बना सकता है, ठीक है, एच प्लस से रिएक्शन करे तो डाई हेलोजन गैस भी बना सकता है, और अगर NaOH के साथ लेके गए तो NaX, NaOX type भी बनाता है, डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन भी देता है। तो स्यूडो हेलाइड होगा, जैसे ये साइनाइड है तो साइनाइड देख लो बिल्कुल, अगर H plus आएगा तो इसके साथ HCN बनाएगा, बनाया ना एसिड, साइनो गैस बन गई, NaOH ले जाओ डिस्प्रोपोर्शनेशन दे देगा, NaCN बन जाएगा और NaOCN बन जाएगा। क्या फर्क पड़ रहा है, दोनों काम कर रहा है, तो इसका मतलब ये स्यूडो हेलाइड है। इसके अलावा जैसे एजाइड, ये भी आपका स्यूडो हेलाइड है। मतलब कि जनरली मैं नहीं कह रहा सारे, लेकिन लगभग ये मान के चलो जितने भी पॉली एटॉमिक रिनाइन है जिनमें एक कम से कम एक नाइट्रोजन है, मैं ये नहीं कह रहा कि दो नहीं हो सकते, कम से कम एक, एक तो होना ही चाहिए। तो पॉली एटॉमिक एनाइन है, ठीक है, जिन पर सिर्फ मोनोवेलेंट हो, मतलब माइनस में एक ही तो चार्ज हो, जैसे कि हेलाइड में माइनस वन चार्ज होता है, कम से कम एक नाइट्रोजन कंटेन करता हो तो वो आपका स्यूडो हेलाइड की तरह फॉर्म कर सकता है। तो सारे करें ये कोई जरूरी नहीं, लेकिन जनरली ऐसा करते हैं, जैसे नाइट्रेट कर लेगा, ये एजाइड कर लेगा, जैसे कि साइनाइड कर रहा है, थायोसाइनाइड कर लेगा, एस सी एन, समझ गए ना, ओ सी एन कर लेगा, समझ रहे हो ना, ये ओ सी एन सब फॉलो हो रहा है इसमें, एस सी एन ये सब फॉलो कर लेंगे, एजाइड हो गया, ये स्यूडो हेलाइड है। क्लियर? नेक्स्ट, तो आंसर क्या आ गया? First. Next, the mixture of concentrated HCl and HNO3 made in three ratio one, बिल्कुल इसको एक्वारेजिया मिक्सर करते हैं, एक्वारेजिया मिक्सर बोलते हैं। और जो प्लेटिनम और गोल्ड होती है वो इसी में डिजोल्व होती है, ये आपस में रिएक्शन करके आपका क्या बनाता है, NaOCl बना लेता है, बाकी तो H2O तो निकलेगा ही निकलेगा, तो आपका क्या बनाएगा, NaOCl। तो कहाँ है, ये रहा NaOCl। Next, the correct order of the thermal stability of hydrogen halide. देखो हाइड्रोजन हेलाइड जिसमें मोनोएटॉमिक आयन होता है ना, तो एक ही एटम वाले आयन है इसमें, तो उनकी थर्मल स्टेबिलिटी होती है ना, वो लेटिस एनर्जी से देखी जाती है। थर्मल स्टेबिलिटी किससे देखेंगे, लेटिस एनर्जी। और लेटिस एनर्जी क्या होती है, चार्ज अपॉन साइज। तो देखो फ्लोरीन से बड़ा क्लोरीन, क्लोरीन से बड़ा ब्रोमीन, ब्रोमीन से बड़ा आयोडीन, तो इधर जा रहे हैं तो लेटिस एनर्जी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, क्योंकि साइज बढ़ेगी तो लेटिस एनर्जी कम होगी, लेटिस एनर्जी कम हो रही है तो थर्मल स्टेबिलिटी भी डिक्रीज होगी, ये आ जाएगा। तो आपका क्या आ गया, H F, H C L, H B R, H I. या ये कह सकते हैं बॉन्ड स्ट्रेंथ से भी दिया जा सकता है, बॉन्ड स्ट्रेंथ के थर्मल स्टेबिलिटी, बॉन्ड जितना मजबूत हो गया थर्मल स्टेबिलिटी उतनी ज्यादा। तो एल टू आर जा रहे हैं, top to bottom, sorry top to bottom जा रहे हैं क्योंकि ग्रुप है ये, तो साइज बढ़ रही है हेलोजन की, साइज बढ़ रही है तो बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है, बॉन्ड लेंथ बढ़ रही है तो बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही है, बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही है, बॉन्ड कमजोर है तो उसकी थर्मल स्टेबिलिटी भी कम हो गई। तो second answer. Next, the correct order of increasing hydration energy of the following conjugate base of oxide, sorry oxy acids, oxo acid, हाँ ठीक है बिल्कुल ऑक्सो एसिड लिखा या ऑक्सी एसिड इसको आप बोल सकते हैं, ऑक्सी एसिड ऑफ क्लोराइन, ठीक है।
तो हाइड्रेशन एनर्जी की बात करें तो यहां से आ जाओ, हाइड्रेशन एनर्जी क्या होती है? चार्ज अपॉन साइज, जिस पर चार्ज इतना ज्यादा होगा या साइज इतनी छोटी होगी उसकी हाइड्रेशन एनर्जी उतनी ज्यादा होगी। तो ये प्लस वन में, ये प्लस टू में है, सॉरी सॉरी ये प्लस वन में है, ये प्लस थ्री में है, ये प्लस फाइव में है और ये प्लस सेवन में। तो चार्ज बढ़ा, यह कहने का मतलब साइज कम हो रही है, चार्ज बढ़ने का मतलब तो हाइड्रेशन एनर्जी भी बढ़ रही है। तो first correct answer. Next, if I two is dissolve in aqueous K I, the intensive yellow species iodide is formed. ठीक, the structure geometry of iodide ions is, तो ये कह रहा है कि आयोडाइड आयन बन रहा है, तो ये थ्योरी तो दे दी ऐसे ही, कुल मिलाकर के ज्योमेट्रिकल ज्योमेट्री पूछ रहा है, ज्यामिति है, ज्यामिति करना था इसको यहाँ, ठीक है, इसकी ज्योमेट्री पूछ रहा है। तो आ जाओ हाइब्रिडाइजेशन निकालो, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, एस पी थ्री, और एस पी थ्री डी में ज्योमेट्री क्या होती है, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, ये रहा। ये क्या हो गया, तो आप हमेशा ध्यान रखो, एक तो होती है शेप या जिसको बोल सकते हैं ज्योमेट्रिकल शेप, और एक होती है ज्योमेट्री। ज्योमेट्री का मतलब होता है position of a sigma bond pair, और से position of sigma bond pair and lone pair, और ये होती है position of only sigma bond pair. तो सिर्फ सिग्मा बॉन्ड पेयर की पोजीशन देखें वो तो शेप है, और लोन पेयर को भी शेप में शामिल कर लें तो वो जियोमेट्री है। तो बिल्कुल इसमें लोन पेयर थे तीन, उनको भी मैंने शेप में शामिल कर लिया, मतलब कोई डिस्ट्रॉयड नहीं मान रहा हूं, इसका मतलब एस पी थ्री डी की जो, जो शेप अपन डिसाइड करते हैं वही उसकी जियोमेट्री है। तो क्या होगी, ट्राइगोनल बाइपिरामिडल, क्योंकि ये हो गया, यूं समझो आप आई माइनस आई, तो अगर शेप पूछता तो लीनियर है, लेकिन ज्योमेट्री पूछ रहा है तो ज्योमेट्री में तो क्या हो रहा है, लोन पेयर भी काउंट हो जाता है, तो ये भी काउंट हो जाएगा, तो ट्राइगोनल है bipyramidal. Clear. Next, match the interhalogen compound of column first with the geometry in column second. ये तो इंटरहेलोजन कंपाउंड है, ये उनकी जियोमेट्री दे रखी है। क्लियर। तो इससे आपको मैच करना है। ज्योमेट्री वही ज्योमेट्रिकल शेप की बात कर रहा है, क्योंकि इनको देख के पता चल रहा है कि ये ज्योमेट्री नहीं ज्योमेट्रिकल शेप है। तो ज्योमेट्रिकल शेप देख लेते हैं क्या दिक्कत है। पहले आ जाए ये, इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या हो जाएगा, एसपी थ्री। क्लियर? अरे कैसे फंडा बताया था केमिकल बॉन्डिंग में, निकाल लेना। इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, एस पी थ्री डी, इसका hybridisation S P three D two और इसका hybridisation S P three D three. Clear? इसमें चार सिग्मा बॉन्ड चाहिए, जबकि साइड एटम एक ही है। साइड एटम एक ही होने का मतलब है इसके पास से लोन पेयर कितना है, मैं रेड कलर से लोन पेयर लिख रहा हूं, तो इसके पास लोन पेयर है तीन, इसके पास साइड एटम कितने हैं तीन, जबकि चाहिए कितने पांच, तीन चार पांच, पांच बॉन्ड बनाने हैं सिग्मा, लेकिन तीन ही है, इसका मतलब लोन पेयर है दो। इसके पास लोन पेयर कितना है तीन दो पांच एक, छह साइड एटम चाहिए, जबकि साइड एटम पांच ही है। अरे जितने नॉन हाइब्रिड हाइब्रिडाइजेशन में इन्वॉल्व होते हैं ना, उतने हाइब्रिड ऑर्बिटल बनते हैं, उतने ही सिग्मा बन सकते हैं। तो देखो इनको काउंट कर रहा हूं मैं, थ्री थ्री सिक्स और सेवन, सेवन सिग्मा बना सकता है ये, लेकिन साइड एटम कितने सेवन, तो पूरे तो ये लोन पेयर जीरो। यहाँ पे क्या थे थ्री टू फाइव सिक्स थे, सिक्स सिग्मा बना सकता है, लेकिन साइड एटम पांच है, तो मतलब पांच ही सिग्मा बनेंगे, तो एक बच गया क्या है वो लोन पेयर है। ये ध्यान रखो, हाइब्रिड ऑर्बिटल बराबर सिग्मा प्लस लोन पेयर होता है। तो आ जाओ, तो एस पी थ्री में जब तीन लोन पेयर होते हैं तो इसकी शेप कैसी आ जाती है, लीनियर। तो फर्स्ट वाला तो मैच हो गया थर्ड से, फिर बना करके देख लो ऐसे एक्स एक्स डैश, तीन लोन पेयर ले लो, ये लो, लीनियर शेप आ गई ना, ये तो पहला आ गया। दूसरे में क्या आ रहा है, एस पी थ्री डी है क्या, तो तीन बनाने हैं, तो X dash X dash X dash, lone pair कितने हैं दो, तो ये लो, तो कैसी आ गई bent T shape, bent T shape, ये रहा फर्स्ट। फिर आ जाओ इसमें S P three D two, X X dash X dash X dash X dash, पांच बनाने हैं ना, एक और बना दो एक्स डैश, एक लोन पेयर आ गया। तो ये कैसी आ गई स्क्वायर पिरामिडल, तो इससे मैच हो जाएगा फोर्थ। और ये वाला कोई लोन पेयर नहीं है, तो इसमें कौन सी होती है, ये रही पेंटागोनल बाई पिरामिडल, तो कौन सा मैच हो गया, पहले में थर्ड, थर्ड वाले ये है, दूसरे में फर्स्ट, फर्स्ट, फिर फोर्थ, फोर्थ, सेकंड, तो first answer is correct. Next question, the correct order of solubility in water of ये। तो एक चीज का ध्यान रखना, वाटर में कोई भी सोल्यूबल होता है तो वाटर के साथ बॉन्डिंग बनाएगा, तो ये इनर्ट गैसेज हैं, तो इनर्ट गैसेज, वाटर क्या है, वाटर डाइपोल है, एच ओ एच, ये माइनस है, ये प्लस और ये माइनस, डाइपोल ही तो है ना वाटर, यूं प्लस माइनस, क्लियर। जब इसके पास एटम आएगा किसका, इनर्ट गैस का, तो इससे इंड्यूस होकर के इसके चार्ज आ जाएगा, जैसे ये माइनस तो ये प्लस और ये माइनस, तो ये भी डाइपोल में बदलने की कोशिश करेगा, क्लियर। तो वो डाइपोल वो जितना जल्दी बनता है जिसकी साइज जितनी ज्यादा लार्ज होती है। तो टॉप टू बॉटम चलने पर साइज इंक्रीज हो रही है, ये रही, साइज इंक्रीज हो रही है मतलब ये इधर वाले डायपोल जल्दी बनेंगे, तो डायपोल डायपोल अट्रैक्शन वाटर के साथ अपने आप ही ज्यादा देगा ये, तो इसकी सोल्युबिलिटी ज्यादा हो। Next, good reducing nature of H three P O two attributed to the presence of, ये क्या कर रहा है, इसकी रिड्यूसिंग नेचर अच्छी खासी होती है, उसका रीजन क्या है, तो आ जाओ किसकी प्रेजेंस के कारण होता है ये। तो सेंटर से अगर डायरेक्टली हाइड्रोजन अटैच होते हैं तो वो रिड्यूसिंग एजेंट बन जाता है। तो सेंटर इसमें फॉस्फोरस है तो बना के देख लो इसकी स्ट्रक्चर, हाइब्रिडाइजेशन तो एस पी थ्री होना है ही, ओ एच एच एच, तो दो पी एच बॉन्ड है, देखो टू पी एच बॉन्ड, इस वजह से ये कैसा है, रिड्यूसिंग है। Next, X E F six on hydrolysis gives, एक चीज का ध्यान रखना, हाइड्रोलाइसिस कोई रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है, यही कहता हूं ना हमेशा, लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, एक्स ई एफ टू और एक्स ई एफ फोर का कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस एक रेडॉक्स रिएक्शन होगा, सिर्फ ये एक्सेप्शन है, बाकी इसका हाइड्रोलाइसिस कभी भी रेडॉक्स रिएक्शन नहीं होगा, चाहे वो कंप्लीट हो चाहे पार्शियल हाइड्रोलाइसिस हो। क्लियर? तो ये प्लस सिक्स में है तो प्लस सिक्स वाला ही कंपाउंड बनेगा, ये रहा, ये बनेगा, ये याद रखो, X E F six three H two O, तो क्या बनेगा X E O three plus six H F. तो देखो कोई रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है, plus six plus six, oxygen पहले माइनस टू थी, माइनस ये प्लस वन में था, अब भी प्लस वन में, फ्लोराइड माइनस वन में थी, अब भी फ्लोराइड माइनस वन में है। तो कौन सा आंसर हो गया, first. Next, which one of the following reaction of xenon compounds is not possible? Not possible, सही कर लेना इसको। तो आ जाओ, XeO3 की हाइड्रोजन फ्लोराइड से रिएक्शन करके जीनोन, नहीं भाई ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, इसका उल्टा पॉसिबल है, जीनोन फ्लोराइड का हाइड्रोलाइसिस हो सकता है, और बिल्कुल ये रिएक्शन सही है, इधर की तरफ है, लेकिन इसका मतलब ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है। क्लियर? फिर आओ इसका, तो बिल्कुल जीनोन टेट्राफ्लोराइड का रेडॉक्स रिएक्शन मैंने क्या बताया, मैंने अभी बताया था कि इसका और इसका हाइड्रोलाइसिस एक रेडॉक्स रिएक्शन होता है, कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस। तो देख लो कंप्लीट कर रहा है, रेडॉक्स है क्या, ये जीरो में था, <clears throat> सॉरी कहां से कहां जा रहा हूं मैं, प्लस फोर में ये प्लस फोर से ये जीरो में चला गया और प्लस सिक्स में गया, तो देखो इसका ऑक्सीडेशन भी हुआ है, इसका रिडक्शन भी हुआ है, इसका ऑक्सीडेशन भी हुआ है। फिर इधर आ जाओ, ये प्लस टू में था, यहाँ जीरो में चला गया, क्या हुआ इसका रिडक्शन, और देखो ऑक्सीजन यहाँ माइनस टू से जीरो में चली गई, इसका क्या हो गया ऑक्सीडेशन। क्लियर? और ये रिएक्शन भी पॉसिबल है, इसका हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल है। फिर ये आ गए, तो एक चीज का ध्यान रखना, जीनोन है ना वो फ्लोराइड डोनर भी हो सकते हैं और एक्सेप्टर भी। जब फिफ्थ के फ्लोराइडों के साथ आ जाए, किसके साथ, फिफ्थ के फ्लोराइड के साथ आ जाएं तब तो ये बनेंगे फ्लोराइड डोनर, तो ये बन जाएगा X E F five plus P F six minus. लेकिन यही जीनॉन के फ्लोराइड जब एल्केलाई फ्लोराइड के साथ आ जाए, फर्स्ट ए के फ्लोराइड के साथ, तो ये बन जाते हैं fluoride acceptor, X E F seven minus. तो कौन सा आ गया? तो बिल्कुल रुबिडियम प्लस और ये एक्सेप्टर का काम करता है ये, तो आपका कौन सा है, ये पॉसिबल नहीं है। Clear? Next, the formation of, ये कॉम्प्लेक्स दे दिया ऑक्सीजन के साथ प्लेटिनम का, प्लेटिनम फ्लोराइड का, is the basis for the formation of xenon fluoride. ये कह रहा है कि इसको आधार बना करके जीनॉन का भी कंपाउंड बना लिया इसका, तो ये विचार कैसे आया? तो नेल ब्रेटलेट ने तो बनाया था, ये किस बेस पे बनाया था? उसने क्या कहा था कि इसका भी ऐसा ही कंपाउंड एग्जिस्ट करता है जीनॉन का, उसने डिस्कवर किया तो देखा ये सेम एग्जिस्ट कर रहा था, तो उसने क्या कहा कि O2 plus क्यों कर रहा था एग्जिस्ट, कि ऑक्सीजन की, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल की और जीनॉन की फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, कंपेरेबल होती है, ऑलमोस्ट सेम होती है। तो जैसा कंपाउंड ये बनाता है वैसा ये भी बना सकता है। एग्जैक्ट डेटा तो मेरे याद नहीं है, इसकी किलो जूल के समथिंग होती है, इसकी 1170, लेकिन ऑलमोस्ट सेम होती है। तो इनकी आयनाइजेशन एनर्जी ऑलमोस्ट सेम है, इस वजह से ऐसा काम हो रहा है। तो पहला कह रहा है O2 और की तुलना साइज का कोई रोल नहीं है, O2 दोनों गैसें हैं, गैसेस का कोई रोल नहीं है। O2 तथा जीनॉन दोनों की आयनाइजेशन एनर्जी तुलनात्मक है, मतलब O2 और xenon have comparable ionization energies, ये आ जाएगा। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का भी कोई डिफरेंस नहीं, इसकी तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जीरो बोली जाएगी, इसकी तो है ही नहीं, क्योंकि जो बॉन्ड बनाता है उसकी होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? Attraction of shared electron, ability to attraction of share electron, ठीक है। तो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर अट्रैक्ट करने की एबिलिटी तो क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है। तो जीनॉन तो इनर्ट गैस है ये तो, ठीक है। Next, the relative stability of plus one oxidation state. तो देखो थर्टीन ग्रुप वाले की बात कर रहा है, थर्टीन ग्रुप का N S two N P one, अगर इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट लग गया तो प्लस वन, नहीं लगा तो प्लस थ्री। तो आपको पता है टॉप टू बॉटम चलने पर इनर्ट पेयरिंग इफेक्ट बढ़ता है, बढ़ता है तो लोअर की स्टेबिलिटी बढ़ती है, तो लोअर की stability aluminium, gallium, indium, thallium वो बढ़ेगी। ये लोअर की स्टेबिलिटी नीचे जाने पे बढ़ रही है, हायर की स्टेबिलिटी कम होती है। Next, Which inert gas है हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट, तो नॉन मेटल होते हैं, नॉन मेटल या कोवेलेंट कंपाउंड हो गए, कोवेलेंट कंपाउंड मान लो या नॉन मेटल्स ले लो, ठीक है, उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट वांडरवाल फोर्स से दिया जाता है, और van der Waals force molecular weight के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है। तो इसमें सबसे ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट किसका है, जीनोन का है। सबसे ज्यादा मॉलिक्यूलर वेट है तो सबसे मजबूत वांडरवाल फोर्स इसमें, वांडरवाल फोर्स इसके मजबूत है तो इसका बीपीएमपी भी सबसे ज्यादा है। Next, what is the geometrical shape, मैं कह रहा था ना कि जियोमेट्रिकल शेप लिखा, ठीक है, वो क्या होगी, तो X C O three S P three hybridization है, एक लोन पेयर है, तीन ही इनसाइड एटम, तो, तो ये हो गया lone pair, double bond O, double bond O, double bond O. तो इसमें क्या होता है, यूं होता है जीनोन एक दो और तीसरा बॉन्ड यूं होता है, तो ये क्या हो गया, एक पिरामिडल शेप बन गई, लेकिन ट्राइगोनल पिरामिडल है ये, ट्राइगोनल प्लेनर नहीं है। प्लेनर तो तब होता जब ये तीनों ऑक्सीजन एक ही प्लेन में जुड़ी होती है, जीनोन होता इधर जुड़ गई, इधर जुड़ गई, इधर जुड़ गई, समझ गए। लेकिन ये एक ही प्लेन में नहीं है, थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर है, तो ट्राइगोनल है लेकिन पिरामिडल है, ये रहा। Next, which structure for xenon trioxide and constant VSEPR के अनुसार इन दोनों की स्ट्रक्चर बतानी है। रे तो ये तो ट्राइगोनल पिरामिडल है, एक्स सी एफ फोर की ओर देख लो, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या आ गया S P three D two, तो बना लो ये जीनॉन वन टू थ्री फोर, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ये फ्लोरीन, ऊपर लोन पेयर नीचे लोन पेयर, दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर दिए, तो वापस से स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर आ गई। तो पहले वाली की तो ट्राइगोनल पिरामिडल, तो ये रही, दूसरे वाली स्क्वायर प्लेनर, बिल्कुल सही बात है, पहला ही सही है। फिर ये प्लेनर है इसलिए गलत है, स्क्वायर प्लेनर ये बात तो सही थी। आगे वाले में चलो, ट्राइगोनल पिरामिडल ये सही है, लेकिन ये टेट्राहेड्रल नहीं है, ये टेट्राहेड्रल नहीं है और ये प्लेनर भी नहीं है, तो फर्स्ट आपका राइट है। Next, red phosphorus is less reactive than yellow phosphorus, अभी बताया था मैंने, वहां पे क्या होता है, पोलराइजेशन हो जाता है, तो यही तो था, इट इज हाईली पोलराइज्ड, मतलब क्या होता है, पी फोर यूनिट आपस में कोवेलेंट बॉन्ड से जुड़ना शुरू हो जाती है, जिससे उसकी रिएक्टिविटी कम हो जाती है, बताया था ना आपको। नेक्स्ट, वही लिस्ट को मैच करना है फर्स्ट और सेकंड के साथ, पहले वाले रिएजेंट है दूसरे वाले उनकी प्रोसेस है। तो बिल्कुल सल्फ्यूरिक एसिड किससे बनाया जाता है, कॉन्टैक्ट मेथड से, वो रहा फोर्थ। स्टील बेसेमराइजेशन से, बेसेमीकरण से बनाते हैं ना, ये रहा सेकंड। सोडियम है लेब्लांस प्रोसेस, अमोनिया हेबर प्रोसेस, ये रहा फर्स्ट, याद है क्या, N two plus three H two two N H three, जिसमें आयरन तो कैटलिस्ट के लिए और प्रमोटर का काम मतलब उत्प्रेरक वर्धक का काम कौन करता है आपका एमओ, कैटलिस्ट प्रमोटर का काम। तो कौन सा गया फोर्थ, पहले में फोर्थ, दूसरे में सेकंड, तीसरे में थर्ड, फिर ये, तो आपका फोर्थ आंसर मैच कर रहा है इससे। Clear. Next question, fusion mixer, ये याद रख लो, फ्यूजन मिक्सर गलन मिश्रण कौन है, Na2CO3 और K2CO3, sodium carbonate और पोटेशियम कार्बोनेट के मिक्सर को ही आपका फ्यूजन मिक्सर कहा जाता है। नेक्स्ट अपना अगला क्वेश्चन है 65, increasing order of solubility, solubility का इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है। तो देखो पहले तो कैल्शियम कार्बोनेट, एक चीज याद रखो, कैल्शियम कार्बोनेट है वो इनसॉल्युबल होता है, ये लो, क्लियर, याद है ना। Beryllium carbonate, magnesium carbonate, calcium carbonate, इधर जाएं तो ये तो है सोल्यूबल है, बाकी नीचे वाले सारे इनसॉल्युबल हैं क्योंकि नीचे जाने पर सोल्युबिलिटी कम होती है कार्बोनेट की। फिर बाइकार्बोनेट, तो फर्स्ट एक है बाइकार्बोनेट की सोल्युबिलिटी नीचे जाने पर इंक्रीज होती है। हमेशा ध्यान रखना वही आयनिक कंपाउंड वाटर में सोल्युबल हो पाता है जिसकी लेटिस एनर्जी से ज्यादा हाइड्रेशन एनर्जी होती है। तो फर्स्ट में टॉप टू बॉटम चलेंगे तो लेटिस एनर्जी भी कम होती है और हाइड्रेशन एनर्जी भी कम होती है। लेकिन बाइकार्बोनेट की कंडीशन में क्या होता है, नीचे जाने पर लेटिस एनर्जी तेजी से कम हो जाती है, तेजी से कम हो जाती है, इसका मतलब हाइड्रेशन एनर्जी तुलनात्मक रूप से बढ़ना शुरू हो जाएगी। और ये तो कम है लेकिन कंपेरिजन में वो इससे ज्यादा रहेगा डिफरेंस। तो ऐसे में सोल्युबिलिटी बाइकार्बोनेट की नीचे जाने पर इंक्रीज होती है, ये याद रखना। तो आपका क्या आ जाएगा, ध्यान से अगर देखा जाए तो NaHCO3 है और KHCO3 है, तो इनमें नीचे कौन सा आता है, ये इसकी सोल्युबिलिटी ज्यादा है। इसी वजह से तो सॉल्वे प्रोसेस में कभी भी सोडियम पोटेशियम कार्बोनेट नहीं बनाता। सोल्वे प्रोसेस से पोटेशियम कार्बोनेट न बनने का कारण यही कि सोडियम बाइकार्बोनेट से KHCO3 ज्यादा सोल्युबल होता है। तो ये तो इनसॉल्युबल हो गया, तो सबसे कम तो ये हो गया, सबसे कम तो ये हो गया, सबसे ज्यादा सोल्युबल ये, उससे कम ये। इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है क्या, तो ये तो डिक्रीजिंग है, हटाओ, ये रहा सबसे कम, ये तो हो गया इनसॉल्युबल, फिर इससे थोड़ा ज्यादा ये और सबसे ज्यादा ये, तो आपका कौन सा आ गया, fourth is correct answer. Next question, हाँ तो नेक्स्ट क्वेश्चन अपना आ गया 66, कार्बन समूह के अन्य तत्वों से भिन्न होते हैं, इस संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? तो वही चीज, कार्बन डिफर है अपने ग्रुप के अदर एलिमेंट से, उसका रीजन क्या है? तो ये चेन फॉर्मेशन नेचर रखता है, ठीक है, बिल्कुल ये बात सही है, ठीक है। Due to its max tendency to form long chain, बिल्कुल कार्बन ही एक ऐसा है जिसकी सबसे ज्यादा चेन फॉर्मेशन नेचर होती है, सबसे लंबी चेन बना सकता है। फिर ड्यू टू इट्स यूनिक, बिल्कुल यही एक ऐसा है जिसमें यूनिक एबिलिटी होती है, मल्टीपल बॉन्ड बनाने। कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड हो सकता है, कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल भी हो सकता है, लेकिन सिलिकॉन सिलिकॉन के बीच डबल बॉन्ड नहीं हो सकता। कारण क्या है, इसकी साइज लार्ज है, इसकी साइज लार्ज है, तो इफेक्टिव ओवरलैपिंग नहीं होगी, तो पाई बॉन्ड बहुत वीक होगा, तो एग्जिस्ट नहीं करेगा। तो ये दो एबिलिटी ऐसी हैं जो अपने ग्रुप से इसको अलग कर रही है। तीसरा, डी ऑर्बिटल की उपांतिम कक्ष में उपस्थित होने के कारण, मतलब कि due to d orbital in penultimate, penultimate T कर लेना, मेट सेल, तो कहाँ होता है, इसमें तो होता ही नहीं है, मतलब ये स्टेटमेंट आपका फॉल्स है। क्लियर, इसमें तो प्रेजेंट नहीं एब्सेंट है। फिर आगे कोऑर्डिनेशन या इसकी देखा जाए कोऑर्डिनेशन नंबर फोर, बिल्कुल इसकी वेकेंट डी तो होता नहीं है, और इसमें एक्साइटेड स्टेज में चार अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो मैक्सिमम फोर ही कोऑर्डिनेशन नंबर दे सकता है। तो ये बात भी सही है। तो आपका कौन सा आंसर आ गया, थर्ड। बाकी अदर वाले क्या करते हैं, ज्यादा दे सकते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर, क्योंकि उनके पास वेकेंट डी ऑर्बिटल है। Next question, chlorine on reaction with hot and concentrate, मैंने अभी बताया था कंसंट्रेटेड के साथ क्या बनाएगा, क्लोराइड और C L O three minus, पीछे के क्वेश्चनों में आया देखना। Next, which of the following pair has balancing property, sorry bleaching properties, sorry bleaching property किसकी है, तो आ जाओ O three. O three आपका क्या करता है, O two और ऑक्सीजन में टूटता है, नवजात ऑक्सीजन में, नेनेस्ट ऑक्सीजन, तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का भी काम करती है और ब्लीचिंग का भी। क्लियर, कैसे, जब भी कलर्ड कंपाउंड इसके कांटेक्ट में आएगा कलर्ड, तो वो कैसा हो जाएगा, कलर लेस। किस वजह से, क्योंकि ये उसका ऑक्सीडेशन कर देगा, तो ऑक्सीजन की वजह से कलर डिसअपियर हो गया। क्लियर, अब एनवायरनमेंट में खुला छोड़ेंगे तो वहां पे भी एयर ऑक्सीडेशन ही तो होगा ना। तो कहने का मतलब अगर ऑक्सीडेशन से कलर डिसअपियर हुआ है, ऑक्सीडेशन से अगर ब्लीचिंग हुई है तो वो परमानेंट होगी। तो ये तो हो गया, लेकिन ये कोई ब्लीचिंग नेचर नहीं रखता। ये रखता है, ये नहीं रखता, ये नहीं रखता, ये रखता है Cl2। Cl2 कैसे रखता है, Cl2 reaction करता है HCl से, सॉरी H2O से, सॉरी सॉरी ये रिएक्शन करता है किससे, H2O से। H2O क्या बनाता है, HCl plus HClO, disproportionation reaction होगी। क्लियर, ये इसमें माइनस में है, ये इसमें प्लस में, लेकिन ये अनस्टेबल है। अनस्टेबल होने की वजह से आगे टूटेगा HCl plus नेनेस्ट ऑक्सीजन, और ये आपको पता है क्या करेगी, कलर उड़ा देगी। किससे, ऑक्सीडेशन से ब्लीचिंग कर देगी, और ऑक्सीडेशन से ब्लीचिंग होती है वो परमानेंट होती है। तो ये तो ब्लीचिंग नेचर रखेगा, लेकिन ये नहीं रखेगा। अभी यहां आ जाओ, ये देख लिया Cl2 bleaching nature रखेगा, SO2 रखता है क्या, SO2 ले लो 2H2O, तो ये बना देगा H2SO4 plus दो नवजात हाइड्रोजन बन गई, और ये ही हाइड्रोजन क्या करेंगी, कलर्ड कंपाउंड को कलरलेस।
किससे? By reduction. हमेशा ध्यान रखना, कलर या तो ऑक्सीडेशन से जाएगा या रिडक्शन से जाएगा। लेकिन अगर वापस एयर में खुला छोड़ देंगे तो एयर में ऑक्सीजन है तो फिर से उसका ऑक्सीडेशन हो जाएगा। रिडक्शन से कलर गया था तो ऑक्सीडेशन रिवर्स प्रोसेस हो गई, फिर से, फिर से कलर आ जाएगा। तो मतलब रिडक्शन से अगर कलर जाता है तो वो जैसे ही एयर में जाएगा वो, ठीक है, तो एयर में जैसे एक्सपोज करेंगे, एयर से जैसे ट्रीट करेंगे तो वापस कलर अपीयर हो जाएगा। मतलब रिडक्शन से अगर कोई ब्लीचिंग होती है तो वो टेम्परेरी होती है। क्लियर? कहने का मतलब ब्लीचिंग तो करेगा ये रिडक्शन से, ये ब्लीचिंग करेगा ऑक्सीडेशन से, इसकी ब्लीचिंग टेम्परेरी है, इसकी ब्लीचिंग परमानेंट है। क्लियर? तो अपना आंसर कौन सा हो गया? Third. Next, which of the following is in the increasing order of the ionic character. Ionic character का इंक्रीजिंग ऑर्डर बताना है। तो देखो इनको देखते ही आइडेंटिफाई करो, ये दो तो है p-Block के, ये दो है एस ब्लॉक के। तो एस ब्लॉक में आयनिक करेक्टर ज्यादा होंगे पी से, पहली बात। दूसरी, अब इनमें देखा जाए तो NaCl इस पे प्लस माइनस CaCl2, ये माइनस और ये प्लस टू। जिस केटाइन पर जितना ज्यादा चार्ज होता है उसकी पोलराइजिंग पावर उतनी ही ज्यादा होती है। पोलराइजिंग पावर जितनी ज्यादा होगी उसमें कोवेलेंट करेक्टर उतने ही ज्यादा होंगे। तो इसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा है, इसका मतलब आयनिक करेक्टर कम है, उल्टा हो गया आयनिक के लिए। फिर ये p-Block के हैं तो ये प्लस टू में है और ये प्लस फोर में है। मैंने पहले बता दिया जिस पर कैटायनिक चार्ज ज्यादा होगा वो पोलराइजेशन ज्यादा करेगा, उसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा होंगे। तो इसमें कोवेलेंट करेक्टर ज्यादा है मतलब आयनिक कम है, तो ऑर्डर कौन सा आ गया? First. Next question, which of the following pair है can not exist in solution. Solution में कौन सा एग्जिस्ट नहीं करता? देखो बाइकार्बोनेट कैसा होता है? एम्फोटेरिक। और एम्फोटेरिक होने का मतलब है ये एसिड से भी रिएक्शन करेगा और बेस से भी रिएक्शन करेगा, तो ये बेस है, तो यहां पे आपस में रिएक्शन हो जाएगी और रिएक्शन होके क्या बन जाएगा? Na2CO3 और H2O यहाँ पे बन जाएगा। अगर इनमें रिएक्शन हुई तो यहाँ पे क्या बन जाएगा? Na2CO3 plus H2O। इसका मतलब ये साथ एग्जिस्ट नहीं कर सकते। फिर ये बेस है, ये क्या है? इसका एक्वा सॉल्यूशन बेसिक ही होता है, तो बेस बेस से रिएक्शन नहीं करेगा। ये एम्फोटेरिक है लेकिन ये सॉल्ट है, सॉल्ट एम्फोटेरिक से रिएक्शन नहीं करेगा, एग्जिस्ट कर सकता है साथ। इसका एक्वा सॉल्यूशन बेसिक है लेकिन ये सॉल्ट आ गया, सॉल्ट ना तो एसिड से रिएक्शन करेगा, ना बेस से रिएक्शन करेगा, ना किसी एम्फोटेरिक से करेगा, तो ये साथ एग्जिस्ट कर सकता है। कौन सा नहीं करेगा? First. Next question, The cyanide ion and N two are isoelectronic, बिल्कुल 14 इलेक्ट्रॉन इसमें है और 14 इलेक्ट्रॉन इसमें है, बात तो सही है। But in a contrast to cyanide N two is chemically inert because, फिर भी क्या हो रहा है कि N2 कम रिएक्टिव है किससे, साइनाइड से। तो देखो ये साइनाइड हो गया और ये नाइट्रोजन हो गया, दोनों में ट्रिपल बॉन्ड है, लेकिन देखो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है 3.0, इसकी कितनी 2.5, तो बॉन्ड में पोलैरिटी है। लेकिन यहाँ पे देखो इसमें 3.0, इसकी भी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3.0, मतलब बॉन्ड में पोलैरिटी नहीं है, पोलैरिटी नहीं है तो यहाँ पर इसकी रिएक्टिविटी कम होगी, और तो कोई रीजन नहीं है, क्योंकि दोनों में बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन बराबर है। अगर 14 इलेक्ट्रॉन है तो जितने इसमें बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन है उतने ही बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इसमें, 10 ही तो बॉन्डिंग इसमें, 10 ही बॉन्डिंग इसमें। एंटी बॉन्डिंग की बात करें तो 4 एंटी बॉन्डिंग इलेक्ट्रॉन इसमें है और 4 ही उसमें है, समझ रहे हो ना ये चीज। तो कोई फर्क नहीं, बॉन्ड ऑर्डर 3 इसका है, 3 उसका है, एक ही डिफरेंस है सिर्फ यहाँ पे किसका। तो आ जाओ, पहला कह रहा है लोअर बॉन्ड एनर्जी, नहीं दोनों की बॉन्ड एनर्जी तो हाई है, तो उसकी बॉन्ड एनर्जी हाई है, क्लियर। तो लो होती बॉन्ड एनर्जी तब तो ये रिएक्टिव ही हो जाता ना, तो ये तो गया। अब्सेंस ऑफ बॉन्ड पोलैरिटी, बिल्कुल इसमें बॉन्ड पोलैरिटी एब्सेंट है, तो अपना आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। फिर आगे और देख लेते हैं, अनसिमेट्रिकल इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन, नहीं इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है, ये लो इक्वल शेयर कर रहे हैं। फिर आओ, presence of more number of electron in bonding, नहीं बॉन्डिंग में इसके भी 10 है और इसके भी 10 है, तो कोई बात नहीं, तो ये भी गलत हो गया। तो आंसर कौन सा हो गया, सेकंड। समझ में आया। Next question, for H three P O three and H three P O four the correct, तो आ जाओ। अच्छा बेसिक और रिड्यूसिंग देखना है तो फिर स्ट्रक्चर चाहिए होगी, पहले तो बना लेता हूं मैं H three P O three की, ये है H three P O three, कैसा है ये, सीधे दो ओ एच जुड़े हुए हैं तो डाई बेसिक है, डाई बेसिक। और कैसा है, सेंटर से जुड़ा हुआ एक हाइड्रोजन है, मतलब ये रिड्यूसिंग है। अब आ जाओ H three P O four बनाओ, P double bond O, O H, O H, O H, ये लो, ये कैसा है, ट्राइबेसिक है, तीन ओ एच जुड़े हुए हैं ना, नॉन रिड्यूसिंग है। अब आ जाओ, H three P O three dibasic बिल्कुल सही बात है, एंड रिड्यूसिंग बिल्कुल सही बात है, परफेक्ट, डाइबेसिक है रिड्यूसिंग है। आगे आ जाओ, डाइबेसिक है नॉन रिड्यूसिंग, ये वाली बात गलत है, इसलिए ये ऑप्शन गया। ट्राइबेसिक है बिल्कुल सही बात है, रिड्यूसिंग, रिड्यूसिंग नहीं वो नॉन रिड्यूसिंग है, इसकी वजह से ये भी गया। ये ट्राइबेसिक है, ये इसकी वजह से गया, नॉन रिड्यूसिंग है इसकी वजह से गया, ये तो दोनों ही गलत है। तो आपका आंसर कौन सा आ गया, फर्स्ट। क्लियर। नेक्स्ट पे चलें, next question, वही इसका क्या करवाना है, कंपाउंड का हाइड्रोलाइसिस करवाना है, will produce, और क्या बनेगा, तो आ जाओ, ये सिलिकॉन रहा, ये मिथाइल ग्रुप है, ये मिथाइल ग्रुप है, जोड़ दो, ये क्लोरीन है, ये क्लोरीन है, आ जाओ हाइड्रोलाइसिस करवाओ, एच ओ एच। कैसे, अगर पार्शियली पॉजिटिव के पास वेकेंट डी है तो ये हाइड्रोलाइसिस होगा, तो पार्शियल पॉजिटिव ये है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, ये पार्शियल नेगेटिव है, इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल है। वो प्रोसेस अलग चीज है, अपन सीधा देखते हैं। तो एच सी एल निकल जाएगा यहाँ से, वैसे ही H O H, H C L यहाँ से निकल जाएगा, तो क्या बन गया, silicon M M E M E O H O H हो गया। फिर ऐसी ही कई चैन एक साथ आ जाएंगी, एक साथ जुड़ जाएंगी, तो क्या होगा, ऐसी एक चैन और ले आओ इसके साथ, ठीक है, इसे तो यह बनेगी आगे, अब कंडेंसेशन कर रहा हूं मैं इसका, ठीक है, ये इतना ही प्रोडक्ट पूछा है, अच्छा आगे और बनाना है क्या, हाइड्रोलाइज will produce, hydrolysis ही तो करवाना है, कंडेंसेशन तो करवा ही नहीं रहा, तो हाइड्रोलाइसिस से तो पहला ही आ जाएगा, आगे सोचने की जरूरत ही नहीं है। अरे हाइड्रोलाइसिस ही तो करवाया ना, तो हाइड्रोलाइसिस से कौन सा आंसर आ जाएगा, फर्स्ट। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि ammonium dichromate on heating liberate a gas, the same gas will be obtained by. अगर इसको हीट करते हैं तो कौन सी गैस निकलेगी और वो इनमें से मैच करनी चाहिए। तो आओ इसको हीट दो, हीट देंगे तो एन टू गैस निकलती है, एच टू ओ बनता है और C R two O three बन जाता है। तो कौन सी गैस लिबरेट होती है, एन टू गैस। तो आ जाओ और किसमें की, अमोनियम नाइट्रेट, इसको हीट दो तो बिल्कुल एन टू गैस निकलेगी और टू एच टू ओ। इसको, इसको हीट दोगे तो आपकी एन टू ओ बनेगी और एच टू ओ। वैसे ही इसको अगर हीट दोगे तो हाइड्रोलाइसिस करोगे, अब हाइड्रोलाइसिस करवा रहा है तो हाइड्रोलाइसिस करवाओगा, करवाओगे तो इसमें क्या बनेगा, एन एच थ्री, और इसके साथ ट्रीटिंग करोगे तो यहाँ पर तो पेरोक्साइड बनने वाला है और आपका एच एन ओ थ्री बनने वाला है, तो ये भी नहीं है। तो आपका कौन सा आ गया answer, first. Clear. Next question, extra pure N two can be obtained by heating. तो देखो एन टू एक तो यहां बनने वाली है और एक यहां बनने वाली है, यहां पर तो एन टू बनेगा, ठीक है। तो एक्स्ट्रा प्योर एजाइड से जब भी एन टू बनाई जाती है ना, वो प्योर फॉर्म में बनती है, प्योरेस्ट फॉर्म में। क्लियर। तो ये Best मेथड रहेगा, याद रखना, प्रिपरेशन मेथड है ये नाइट्रोजन का सबसे Best प्योर, Best प्योर फॉर्म के अंदर आपको डाई नाइट्रोजन चाहिए ना, तो वो एजाइड से बनाई जाती है। कोई भी एजाइड है उसको आप हीट कर दो तो वहां पे नाइट्रोजन निकल जाएगा। क्लियर। अब देखिए आप, ये अपने 75 क्वेश्चन पूरे हुए और अपन ने कोशिश इसमें ही की कि एंटायर कंप्लीट चैप्टर इसके आसपास इर्द गिर्द का था वो अपन ने पूरा कवर किया है एकदम अच्छे से। बस आपको साथ में पढ़ना है इसको। ये अपना लास्ट पंच था केमिस्ट्री का, 20वां एपिसोड था। Chemistry Punch अपना कंप्लीट हो गया, ठीक है, और सारे पार्ट आपको प्रोवाइड हो गए। आपको कुछ नहीं करना है, इन सारे पार्ट्स को स्टेप वाइज स्टेप आपको स्टडी करनी है, ठीक है। जैसा CLC ने प्रॉमिस किया था 20 एपिसोड इसके कंप्लीट हो गए। इसके बाद में नेक्स्ट अपना कमिटमेंट क्या है कि अपन JEE मेन के प्रीवियस क्वेश्चन है जो 2019 के और 20 के, वो अपन डिस्कस करेंगे, तो वो वीडियो भी आपको जल्दी प्रोवाइड हो जाएंगे। ओके, बस आपको CLC के साथ बने रहना है। अगर और ऑनलाइन क्लासेस का CLC का बेनिफिट उठाना चाहते हो आप, तो आप C L C live dot in पे जाएं और वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। Okay, thank you.